ओके तो आज की हमारी इस online class का हमारा दूसरा दीन है पहले दीन हमने डिस्कॉस किये थे excel की command and features के बारे में और जिसकी मेरी recording upload कर दी है आप लोग उन्हें साइट मिल गया होगा वे चैनल से या फिर mail के थूँ आज हम दुसरे पार की cover करेंगे और दुसरा पार हम स्टार्ट क तो आज का टॉपिक हमारा है और फॉर्मले का टॉपिक है जो आपके साथ हम डिस्कॉस करेंगे हम और साथ में आप लोग को पूछने का टाइट होगा पर आप लोग अपना hand raise कर दीजिएगा मैं unmute कर दूँगा आप लोग के classes के लिए questions के लिए करें तो चलिए आज स्टार्ट करते है आज की शेशन में बात करेंगे तो फॉर्मुले में सबसे पहरे हम डिस्कॉस करते हैं calculation जी हाँ आज की सबसे पहरी टॉपिक है हमारी calculation की कि calculations के बारे में हम एक बार डिस्कॉस करेंगे mathematical calculation तो एक्सल में जो फॉर्मुला का पार्ट है उसको calculation कहा गया है calculation मतलब दो दो शेल वैलो को आपस में calculate करना तो मुझे इन दोनों पर calculate करना है जैसे कि मुझे प्लस करना है तो इस तरह से प्लस कर सकते हैं इस या फॉर्मुला प्ल sob वाइब करना है सम प्लाइआरो दोनों में देखिक दोनों का result सेम आया वगा है बड दोनों को हमें अलग अलग तरीके से लुझे में कि येहां पर मिन प्लॉस का साइंtoi मैंथमेर्टिकल साइन बिटिए और यहां रहे हैंसम का फार्मला है तो आ आपके सिस्टम में मैंतिमाटिकल फार्मला होते हैं जिसे कि कि प्लॉस माइनस म हुल्टिप्लाइ डिवाइनश हैं और एंद आपर्व एह हमारी mathematical calculation कहलाती है mathematical operators कहलाती है तो आप जो है किसी भी तरह की calculation को mathematical operator से भी कर सकते हैं और आप inbuilt formula से भी कर सकते हैं but inbuilt formula आप apply करते हैं तो ध्यान रखेगा क्योंकि आपके formula में इन उबारा में inbuilt formula limited है और जो डिट है कि आपकी calculations को inbuilt formula आप on the present कर देगा फिर आपके आपकी जरूर्द की हिसाब से आपकी अइक हिसल मेंふर्मुला अभी हूं लेकिं सिए करे साथ की मैं आप अपने हिसाबस्द कर चानी की अपने हिसाबसे इसको य्जज कर सकते हैं कि इस एक जांड पर हम आपको दिखाते हैं जैसे कि माल लिजिये कि quarter 1 में आपकी sale हुई है और quarter 2 आपकी sale हुई है तो quarter 1 में quarter 1 में 65 sale है quarter 2 में 75 sale है quarter 1 में 65 sale है quarter 2 में 75 sale है अब मुझे इसका growth percentage निकालना है growth percentage कि quarter 2 में quarter 1 के according कितना percent growth आया है अब growth के लिए एक सिर्में formula नहीं है या है तो आपको पता नहीं आपको trust नहीं युकि आपकी calculation तो आशा अलग है तो आप जो इसको mathematical calculation के जरीए जो calculate करेंगे जो आप mathematical calculation के जरीए जो calculate करेंगे उसी calculation को यहाँ हम follow कर सकते है तो mathematical calculation क्या होगी अगर मैं इसको pen pencil से बनाऊंगा तो मैं बोलूँगा कि latest मतलब कि quarter 2 minus quarter 1 divide by quarter 1 आपके सामना दी रहा है quarter 2 minus quarter 1 divide by quarter 1 latest minus oldest divide by oldest तो हमें हाँ simple इसी formula को follow करना है कि quarter 2 minus quarter 1 latest minus oldest divide by oldest अब यहाँ पर calculation तो हमें सेम लगाया है बट घ्यान रखिएगा यहाँ पर कि यहाँ पर आपका थोड़ी से प्रॉलम होगी क्योंकि हमने हाँ पर board mask में third use नहीं किया board mask में third कहता है कि पहले divide होगा then minus होगा तो मैंने पहले क्या होगा 65 divided by 65 minus होगा 1 तो result आपके सही नहीं आएगी तो calculation को अपनी हिसाब से करने के लिए हम brackets का यूज करेंगे जैसा हमने mathematics में परहा था अपने school college life में तो यहाँ पर B7 minus A7 divide उसकी result को हम divide करेंगे A7 से और आपके सामने यहाँ पर result आ गया अब कुछ लोग सोच जाओंगे कि क्या हम लोग का official life में क्या ज़रूरत है इसकी ज़रूरत इसलिए है क्योंकि जैसे कि आप लोग को कोई ऐसी calculation करने पड़ गई कुछ ऐसा term निकालना पड़ गया कुछ ऐसा benefits निकालना पड़ गए जिसके लिए Excel में कोई formula अबिलेबल नहीं है तो वहाँ पर अगर यह method आपको पता होगा कि मैं यहाँ पर notepad पर जैसे मैं पेन और पेंसिल से करते हैं उस तरह से हम एकसर में भी कर सकते हैं तो आप इस method का इस्तमाल कर सकते हैं इसलिए चलिए इसकी एक example और हम देते हैं आपको उसमें एक formula merging method भी आपको समझाएंगे जैसे कि principle है rate है time है मान लिजे कि 50,000 आपने interest लिया और आपका ब्याज 8% का है और time मान लिजे 3 साल है तो total amount कितना होगा आप आठी की class में चीज पढ़े होंगे आपको तुबारा याद दिला देते हैं कि आठी की class में आपने कैसे किया था मुझे इस पर amount calculate करना है कि total amount क्या हुआ अब इसके लिए already formula FB future value की formula Excel में है बट मैं Excel की formula को use नहीं करना चाहता क्योंकि मेरी calculation थोड़ा सा अलग है या फिर मुझे उसकी calculation पर trust नहीं है तो क्या करेंगे तो mathematics क्या कहता है mathematics कहता है कि amount equal to principle principle मार्क के जिए अब तोज मेरे doing अच्छी नहीं है पी multiply by one plus r divide by n power of t multiply by n अब इसमें n क्या है कि आपकी calculation का period क्या है अगर calculation का period आपका monthly है तो n 12 होगा quarterly है तो 4 होगा half yearly है तो 2 होगा yearly है तो 1 होगा बट यहाँ पे तो होगा monthly है तो मैं यहाँ n equal to 12 होगा अब मुझे इस calculation को करना है इस calculation से करने से हम एक एच्छी दिए यहाँ पे संधाने वाला होगे आगे चलके आप Excel की बहुत सारी formula इस्तेमाल करेंगे एक, दो, तीन ऐसे formula अपना एक ही cell में apply करना चाहेंगे तो क्या होता है कि कई बार हम से comma, space या गलत तरीके से एक formula merge होता है तो हमारी result गलत आती है यहाँ पे कोभी calculation या किसी तरह की formula आगर कई सारे formula एक ही cell में apply करने हैं तो पहले आप उसको अलग-अलग करें जैसे कि मैंने यहाँ पे किया r divided by 12 फिर मैंने यहाँ पे किया equal 1 plus इसको कर दिया तो हमारा एक calculation हो गया पहले calculation r divided by n इसको हमने किया r divided by n फिर इसमें हमने 1 जोड दिया एक calculation हमारा पुरा हो गया 1 plus r divided by n उसके बाद हम यहाँ इस calculation करते हैं t multiply by 12 तो t बनता time multiply by 12 हमने कर दिया एक calculation होगी अब मुझे इन दोनों को आपस में power करना है मतलब कि square करना है तो जैसे कि आपको 10 square करना है तो 10 के सांथ इस तरह से सेंबल देते हैं इस shift के सांथ 6 आप दवारेंगे आप पर प्रेकीबोट का सेंबल आता है इसको power का सेंबल करते हैं तो यह आपका square निकाल देता है तो हमने क्या करना है कि इसको power और 36 करना है तो हमारे पास यह आ गया फिर इसको हमें total calculation को अपने principle से multiply करते हैं तो calculation समझे ध्यान से पहला हमने किया 1 यहां पर r divided by 12 फिर इसमें हमने 1 जोड़ दिया तो 1 plus r divided by n हो गया फिर इसमें हमने time को फिर multiply किया फिर दोनों का पावर ले लिया फिर हमने इसको P से multiply कर दिया तो final result हमारा यह 33,511,635,1 है final result लेकिन क्या है कि अब मुझे इस तरह से दिक्कत होगी क्योंकि मुझे इसको एक सिल में जाना जाहिए मुझे यहां एक सिल में चाहिए इसके लिए मुझे कई सारे शेल्स भी calculation कर लिया अब बात होती है formula merging method एक फॉर्मुले को दो अलग अलग शेल में लगे हैं एक सिल में कैसे करेंगे जैसे यहां पर देखिए यह है 1 plus D 17 1 plus D 17 हम D 17 में आते हैं और D 17 का जो formula है उसको हम यहां से copy करते हैं और यहां हम D 17 के ऊपर paste कर देते हैं अब मेरा एक delete मानुगा तो कोई result effect नहीं होगा क्योंकि मैं इसकी formula को दूसरे में merge कर दिया है फिर मैंने यहां देखा कि इसमें इन दोनों से link है E 17 और F 17 E 17 को मैंने यहां से copy किया और जहां E 17 है उसके जगा ब्राइकेट में क्योंकि की calculation आपके हिसाब से होगी board mask method को use करते हुए क्योंकि हमने 60-60 class में पढ़ी थी उस चीज को mathematics में फिर मैं इसको copy किया और वापस हम यहां पर आते हैं S 17 के जगा पर इसको paste कर देते हैं इन दोनों का formula को मैंने अंदर copy किया हम इसको double click करते हैं और इसको equal के बाद को select करते हैं Ctrl C से copy कर देते हैं फिर जहां चाहिए वहां पे paste कर देते हैं मैं इन दोनों को delete कर दूंगा तो कोई फर्ट नहीं परेगा अब मैं इसको यहां से copy कर दूंगा यहां पे इसको bracket में हम paste कर देंगे और हम इसको paste कर देंगे और हम इसको paste कर देंगे अब यह delete कर सकते हैं अब मैं इसको असानी से इसको Ctrl X करूंगा और जहां जाना है वहां पे Ctrl X किजेगा क्या है कि copy होने पे हमारा range reference जो है एक दूसरे जगह से increase, decrease होता है तो यहां से cut किजेगा Ctrl X और यहां paste कर दीजेगा अब इस तरह से आप अगर direct भी लगा सकते हैं अब छोटा calculation है लेकिन आपके पास हो सकता है कि आपको कहीं नहीं कहीं डिक्कत हो सकती है इसलिए अलग लग लग लगाएंगे calculation को verify करेंगे फिर एक दूसरे में copy-paste, copy-paste, copy-paste करके उसको merge कर देंगे लेकिन बार-बार error आपने से अच्छा है कि एक बार सही रंग से किया जाए यह हमारा mathematical calculation इस mathematical calculation में कोई doubt आप लोग किया है तो आप लोग मुझे पूसरे पूसरे सकते हैं one by one पूसरे सकते हैं उस लोग questions Hello Hello Actually I want to know आपने अभी जैसे F17 और B17 kind of formulas आप आप कर रहे थे तो हम इसको identify कैसे करेंगे कि हम यहां पर F17 यूज करना है या G17 यूज करना है या फिर हमें वह formula हम कैसे यूज करेंगे I mean मैं समझी नहीं पार यूज करेंगी simple सी बास मुझे हमारे पास A inputs है और यह इस pattern पर बैठा के मुझे results चाहिए एक्सल में तो हमारे पास formula होता है इसमें जो input से उस पर input डाल देते हैं तो automatic calculate करके देता है लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है क्योंकि यहां पर मुझे mathematical operations को यूज करना है क्योंकि इस से यहां पर देगे उसे पहां आप 10 नोटबेट है यहां यहां पर ऐसी करना है इसको तुहरों में करेंगे तो जड़ा benefit होगा अगर ऐसे लिखेंगे तो आपको डिक्कत होगा आप एकसां पी ऐसे लिख सते हैं लिकिसमें bracket बगड़ा कुछ समझने में आपको time लगेगा आपकी knowledge ठीक था है तो आप एक साथ लगा सकते हैं बढ़ना दिक्कत होगे तो जो लोग विगनर है उनके लिए बोलना हो कि one by one चले जैसे कि हम mathematics भी करते हैं ना one by one calculate करते हैं करते है उसके बरूसरा और два डिवाइड थीट यह हैुसके बाद दूसरा आता है न्र। न्यूसरे पास उटन है है तो हमने सिंपल क्या किया इसको उसको इसको क्या है कि यहां पे पावर है तो हमने यहां भी क्या किया कि इस इस calculation को power के साथ दूसरे calculation के साथ add कर दिया तो calculate हो गया, फिर पूरी calculation जो है P के साथ multiply है ताकि final result आएगा, तो हमने P को select किया और इसको आपस में multiply कर दिया, अब मुझे इसको merge करके एक signal आए, तो one by one चलते है, यह इस से link है, input से link है, और A जो है इस calculation से link है, तो एक calculation जो calculation है, मतलब कि D colon and 17 rows, and 17 number, yeah, उस पर calculation है, तो एक calculation तो इसके अंदर भी हो सकता है, अलग से जरूत क्या है, तो हमने क्या है कि इसको copy कर लिया, या manual लिख भी सकते हो, okay sir, 48 लिख सकते हैं कि बड़ा होगा, तो copy करना बेंटर रहेगा, 17 को हम यहाँ bracket में paste कर सेंगा, अब क्या हो गया कि अब यह link A आपस में दोनों merge हो गया, तो मैं इसको delete कर सकता हूँ, मतलब कि जो formula हमारा तक्रीबर पांच सिल्का था, अब वो चार सिल्का हो गया, yes sir, फिर आप देखा कि A direct input से है, A B direct input से है, लेकि A जब देखा इन दोनों से है, तो मतलब कि यहाँ आपके E 17 और F 17, मतलब कि E colon और F colon के 17 number वो को value है, वो value calculated formula है, तो वापस इसको भी हम इसमें merge कर सकते हैं, ब्राइकेट में हम आपस में डाल सकते हैं, और formula link कैसे कैसे बता चलेगा, जैसे आप double click करेंगे, तो sales भी इस तरह के highlight लग जाएंगे, जाता है, कि F 17 यहाँ पड़ा है, F 17 यहाँ link दिख रहा है, जाएंगे F 17 पे इसकी formula को copy करेंगे, और इसके अंदर लेकिन ब्राइकेट में डालेंगे, ताकि calculation का procedure जो है, और sequence में रहे है, और इसको delete कर सकता हूँ, फिर वापस finally इसको copy किया, क्योंकि A final result इसी से link है, इसको multiply से, तो A जो है, जिर्फ only for calculation है, इसको अपनी value नहीं है, calculated है, यहाँ calculate हो सकता है, तो इस से लिए अंदर भी calculate हो सकता है, तो इस तरह से merge कर दिए, तो इसको delete करने से दिक्कत नहीं है, अब इसको cut किजिए, control x, यहाँ cut यह से होता है, और यह से वहाँ जाएगा, पेस कर दीजिए, यह आगे चल के आपको बहुत जड़ा होगा, जब आप से की if के साथ we look up, if के साथ if error, और कई सारे formula को आपस में एक साथ लगाएंगे, बड़ी बड़ी formula लगाएंगे, वहाँ पर एक concept आपके लिए ब पपस यही है कि जो जिस calculation के लिए Excel में formula अबिलेबल नहीं है, बट mathematical knowledge आपके पास है, अब यहाँ पर mathematical knowledge होना ज़रूरी है, तो आप उसको Excel पे भी apply कर सकते हैं, अब आपके office में ऐसे बहुत सारी users होंगे, जिसके लिए formula नहीं होगा, आप किस और तरीके से manual करते होंगे, उसको आप इस्तरस automate कर सकते हैं, अब अगली topic पर बढ़ते हैं, अब अगला topic हमारा है, वो है, preferencing system का, यहाँ पर देखिये, मैं इसको delete कर रहता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ numbers दिये हुए, मुझे इस सारे numbers पर 20 एड़ करना है, इस सारे numbers पर 20 एड़ करना है, इस सारे numbers पर 20 एड़ करना है, वी column में, बी column में, तो हम क्या करेंगे, generally इसको equal प्रेस करेंगे, और इस पर plus 20 करके, enter प्रेस करेंगे, add हो गया, अब एक खास्यत है, खास्यत एए है, कि आपने एक server formula लगाया, और इसको copy करके, या drag करके, उपर नीचे कहीं भी कर दीजेगा, तो आपको उसका formula increase जाता है, जिससे कहां भी क्या लिका हुआ, a1, a column and one row, नीचे जब इसको drag करेंगे, या copy paste करेंगे, तो इस देखें, हमारा a2 हो जाता है, नीचे करेंगे तो a3 हो जाता है, यह benefit है, benefit है, कि आपको अगर मान दीजे ऐसे 10,00,000 या 1,00,000 या 20,000 या रो हैं, तो आपको 20,000 बार data में formula ना लगाना पड़ेगा, एक बार लगाईए और नीचे ट्रैक करेंगे, और जाहिर से एक बात है, कि हमारे पास कुछ benefits हैं, तो कुछ नुक्षान भी होता है, जैसे कि for example, कि जो मैं 20 एड़ करना था, और यहाँ D1 पे हैं, आप मुझे इस एक column में D1 के value एड़ करनी है, तो मैं इसको select करके plus D1 कर दूँगा, A1 के value plus D1 के value, enterprise किया, आपके सामने नीचे, डिजल्ट आ गया, अब problem है कि मुझे सब पे apply करना है, तो जब मैं इसको नीचे track करूँगा, A1 हमारा A2 हो गया, तो D1 हमारा D2 हो जाएगा, अब यहाँ पे problem आ गई, कि हमें यहाँ A1 को तो fix रखना है, बट D1 को, sorry A1 को तो A2, A3, A4 increase करना है, बट D1 को fix रखना है, अगर D1 को fix नहीं किया, तो problem क्या होगी, problem होगी कि मुझे manually सब पे formula apply करना पड़ेगा, तो manually हमें जाना होगा, A2 plus D1, फिर वापस, A3 plus D1, तो इससे बचने के लिए हमारे पास absolute reference करने वाले feature है, जैसे कि मुझे 1 को fix करना है, या freeze करना है, absolute करना है, तीनों एक ही है, अलगला नाम हम पे बोलते हैं, तो हम dollar sign इसके आगे लगा देगे, dollar sign लगाने के बाद, अब जब मैं नीचे इसको drag करूँगा, तो आप देखेंगे, आपका A1 जो था, A2 हुआ, A3 हुआ, यहाँ पे देखिए, आपका formula पे यहाँ दिखेगा, आपका, A1 हुआ, A2, A3, A5, A6, A7, A4 हुआ, पर D1 फिक्स हुआ, क्यों, क्योंकि D1 के आगे, हमने dollar sign लगा दिया, dollar sign लगते ही, Excel के formula ticket को समझ जाता है, कि 1 को fix करना है, 1, 2, increase नहीं होगा, इससे हमना benefit क्या हुआ हुआ, कि हम हर एक sale में dollar लगाने से बच गया, एक-एक formula लगाने से बच गया, बट हमने सिफ 1 के आगे dollar लगाया है, मतलब हमने रो को freeze किया है, तो अगर मैं A करूँ, मतलब कि top to bottom drag करूँ, तो A fix ठीक रहेगा, लेकि जैसे मैं left to right drag करूँगा, तो D जो है, हमारा E बन जाएगा, देखिए, A और B बना, वो दो हमने dollar sign layer किया था, इसलिए बना, और यहां पर D E बन गया, क्योंकि हमने absolute सिफ row को किया है, क्योंकि हर एक cell के address में row and column दोनों होते हैं, row and column दोनों होते हैं, तो हमने सिफ row को freeze किया है, तो जब left to right, जब हम drag करते हैं, copy paste करते हैं, तो हमारा row number increase नहीं होता है, पर column increase होता है, तो आप column को भी increase नहीं करना चाहते हो, तो आप column के आगे भी dollar sign लगा सकते हैं, अगर एक की जरूरत है, तो एक के लगाई है, दो की जरूरत है, तो दोनों पे लगाई है, यह आपके उपर dipend करता है, और आपके आगे चलकर हर एक formula में इसकी जरूरत परे गी आपको, कि dollar sign कहाँ पर लगाना है कहाँ पर नहीं लगाना है मतलब कि जिस seller friends को हमें increase करना है उस पर dollar sign नहीं लगेगा जिस पर increase नहीं करना है उस पर हम dollar sign लगाएंगे यह dollar concept बहुत important है formula के लिए इसने किसी को doubt है तो पूछ सकते हैं हमारे पास mathematical operator था और ऐसी हमारे पास logical operator जो आप देखना है यह आपका equal है greater than, less than, greater than, equal to, less than, equal to यह हमारा not equal to है अब यह क्या चीज़ के लिए हुज होता है किसी भी आपके जो भी sales या जो भी productions या जो भी dispatched related data है उस पर कोई condition check करनी है उसके लिए जैसे कि माल लिज़े कि हमारे पास sales की quantities यहाँ पर due है मैं ran between formula रभाता हूँ आपको क्या है कि आपके पास जो transportation है जो ट्रांसपोर्ड है वो बोलता है कि हम आपको 50 से उपर की quantity को carry नहीं करेंगे हमारे पास इतने बड़े packing system नहीं है जो आपके 50 से उपर के product को पैक कर सके है तो मुझे यहाँ पर जस्ट चेक करना है कि कौन सा figure 40 से 50 से अभव है तो इसके लिए कल हमने बताया था कि आप इसको highlight करके चेक कर सकते हैं कैसे यहां highlight में greater than और यहां पर आपने 50 दिया और color दो देना चाहते है और highlight हो गया बट यहां पर मैं highlight नहीं करना चाहता हूं क्योंकि इससे related मुझे और भी बहुत सारे inputs या बहुत सारे filter या बहुत सारे चीज़े करनी है तो कोई भी formula किसी cell की formatting को carry नहीं करता है, read नहीं करता है हमें actually यहां पर कुछ message चाहिए या कुछ ऐसा कुछ चाहिए अपने हिसाब से जो message चाहिए हमें तो हम यहां पर इसको direct इस logic को apply कर सकते हैं कि हम यहां पर क्या करेंगे इसको select करेंगे और यहां पर कहते हैं कि greater than equal to 50 अगर fulfill होगा तो true आएगा otherwise false आएगे, नीचे मैं इसको drag कर देता हूँ, true आया, false आया तो हम direct इसको भी apply कर सकते हैं, लेकिन मुझे यहां पर true and false नहीं चाहिए तो default message है, मुझे यहां पर okay, pending या फिर pass and hold चाहिए हमें, okay and hold देना है, 50 वाले से नीचे वाले को pass कर दीजिए और उसको hold कर दीजिए, उपर वाले को hold कर दीजिए इस case के लिए हमारे पास formula आता है if का, आपको भी formula लगाने का तरीका समझाए आपको equal place करना है, उस formula के word को लिखना है, नीचे suggestion आपको formula आ जाएंगे और आपको arrow key से उपर नीचे कर सकते हैं, और मुझे formula को select करना है तो tab की प्रेस किजिए formula apply हो जाए और formula के नीचे जो दिख रहा है, इंपुट्स दिख रहे हैं, logical test, valid true and false मतलब कि यहां पर चाहिए true and false, तो हमने इसको select कर लिया, अगर true हुआ, तो hold होगा, क्योंकि 50 से उपर है अब यहां पर मैंने hold को inverted comma में लिखा है, ऐसा इसलिए लिखा है कि formula के अंदर किसी भी तरह का word, जो word, अपना जो word होता है, मैंने के name या subject, कुछ ऐसा word होता है, character होता है, उसको inverted comma के बीच में लिखेंगे, अगर inverted comma के बीच में नहीं लिखेंगे, तो उस word के नाम का range या formula रूनेगा, उसको नहीं मिलेगा और यहां पर name का error देगा आपको, इसलिए inverted comma में लिखेंगे, दूसरा value false में हमने यहां पर दे दिया, अब देखें, bracket को close किया, तो एक बार formula दुबरा देख दीजिए, हमने if का formula लगाया, if का formula क्यों लगाया, क्यों क्यों लगाया, क्यो whole layer otherwise okay है, और मैं इसको enter मारता हूँ और नीचे के तरफ, drag कर देता हूँ, अब कुछ लोग जो इस चीज फॉर्मले को जानते होंगे, वो बोलेगे, सर हम तो direct लगा देते हैं, हमें बीच में true इस तर से true false की जरुद नहीं पड़ती है, जी हां, आप यहां पर दो formula को, दो इसको आपस में merge कर सकते हैं, मैं यहां direct लगा सकता हूँ कि if, हमने इसको select किया और बोला, greater than, equal to 50, तो यहां पर hold है, otherwise, okay है, और आप इसको enter phase कर सकते हैं, यहां पर अलग मैंने इसलिए बताया ताकि आपको पता चले, कि जो यह लॉजिकल, जो हमने इस formula में जो एक operation देते हैं, logical operation देते हैं, इस का part नहीं है, इस individual है, हम इसमें इस पर combine करते हैं, merge करते हैं, दो calculation को एक साथ लगाते हैं, अब इस formula या किसी भी formula के बारे में आप जान जाएए, कि कोई भी formula आप लगाते हैं, तो यहां पर लगाते हैं, इसका definition आपको दिख जाएगा, definition लगाते हैं, यहां पर आप tap को प्रेस कीजिए, यहां पर आपको इसकी inputs दिखेंगे, कि इसमें इतने inputs देने हैं, अब inputs में देखिए कि एक तो normal है, दूसरा यहां आप देख रहे हैं कि एक square bracket में है, तो यह square bracket का मतलब है कि यह optional है, मतलब कि इसको डालना जरूरी नहीं है, बट logical test जो आप देखना है, यह आपको square bracket में मतलब कि जरूरी इसको डाले पर आप दाल देते हैं, जैसे मैंने यहां डाल दिया कि greater than 50, अब मैं value true या value false ना डालो तो इसका default result आएगा, true false, बट मैं इंटर हो जएकता हूँ, तो आगे जितने भी formula आप द देखते हैं, तो यह last look-up range optional है, इसको डालना जरूरी नहीं है, अब चलिए if के कुछ example हम देखते हैं, if के कुछ example देखते हैं, जैसे कि मैं यहां के कुछ name का list मनाता हूँ, इस formula important है, आपके daily काम होने वाली formula में से हैं, और मैंने इसको short कर देता हूँ, तो हम यहां short कर दिया, अब मुझे यहां पर क्या करना है, जैसे एक तो तरीका था कि कल बताया था कि मुझे duplicate ना, unique name सिर्फ चाहिए, तो हमने बताया था कि हम क्या करेंगे, आमारा data type में होता है, remove duplicate, इसको remove कर देंगे, तो यहां मेरा एक नाम एक ही बराएगा, इससे जो repeated होगा, वो delete हो जाएगा, बट मैं यहां पर filter करना चाहता हूँ, या कुछ और करना चाहता हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि जो पहला नाम है, उसके आगे u लग जाए, बाद बाकि नाम पर d पर देंगे, तो यहां पर आपको क्या करना होगा, इस फर्मूला देंगे, इस का, अगर यह बैलू, ब्रावर है अपने उपर वाले बैलू से, तो यहां पर यू आए, नहीं तो यू आए, नहीं तो यू आए, अब देखे ध्यान से फर्मूला को, हमने क्या बुला, कि सामने वाले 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 से, तो यहां पर d for duplicate आए, otherwise यू आए, अब मैं एंटर मारता हूँ, और नीचे के तरफ ड्राइग कर दे यहां पर L2, L1 है, यहां पर L2, L3 हो जाएगा, तो इस ब्रावर है, इसलिए DR जैसे यहां पर देखा, नाम चेंज हुआ, मतलब कि यह दोनों आपस में ब्रावर नहीं है, तो यहां पर इसने U दे दिया, अब इसको आप फिल्टर करना चाहे, तो यहां आपके होम मेनू म में फिल्टर का ओप्शन होता है, जो कि हमें कल डिस्कस किया था, इस फिल्टर को आप अप्लाई कर सकते हो, कि दुब्लिकेट ले सकते हो, यूनिक ले सकते हो, इसको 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 अब यहां पर देखिए का ध्यांसे, count if का फॉर्मुला है, तो count if में, अब count if के property क्या कहता है, कि पूरा range को select कीजिए, और जिसको count करना वो value को select कीजिए, मैं बता दूँगा कितना है, जिस इसने बता लिया कि पूरे o column में पूजा seven times repeated है, लेकिन दिक्कत कहा है कि मैं नीचे drag कर दूँगा, तो हर जगा पर जहां जहां पूजा होगा, तो seven ही दिखाएगा, मुझे ऐसा नहीं करना है, मुझे चाहिए कि यहां पूजा one है, नीचे जैसे पूजा आया और two, दूसरा पूजा है तो two आ जाए, यहां तीसरा है, तो three आ जाए, तो यह भी countive से ही होगा, बस यहां पर थोड़ा सा tricks apply करना पड़ेगा, यहां countive और हमने same जो है, यहां o2 से o2, comma o2, बस simple सी ध्यान रखेगा, यहां पर, यह करना है, यहां पर पहले बाले को freeze कर देता हूँ, मैं तो जूम करके दिखा देता हूँ, equal count if bracket open, हमने इसको select किया, वापस o2 से o2, comma, वापस हमने o2 select कर लिया, और इसको enter मारते हैं, बट नीचे drag करने से पहले, हमने पहले बाल o2 को fix कर देना, ताकि o2, नीचे वाला o2 change हो, बट उपर वाला o2 change ना पर, तो यहां नीचे जब drag करेंगे, तो यह आपका आएगा, होता है क्या है, जैसे यहां पर आपका 2 आया, तो यह जो आपका 2 आया, तो यह जो count कर रहा, यह अपने से ऊपर ही count कर रहा है, नीचे count नहीं कर रहा है, आप ले सकते हैं, इस तरह से आपका हर किसी नाम का sequence आजाएगा, अब यहां पर आप, इसकी अगली calculation की अगली बात करें, तो जैसे कि मान लिजिए कि मिले पास डेट डगा हुआ, मैं यहां पर डेट चाहिए, या स्रियल नंबर मान लिजिए, स्रियल नंबर चाहिए, लेकिन मुझे स्रियल नंबर जैसे मैंने बुला कि मुझे जैसे 5 तक चाहिए, तो यहां 5 तक का स्रियल नंबर जैसे होना चाहिए, 5 से ऊपर का स्रियल नंबर जैसे नहीं होना चाहिए, 5 ही स्रियल नंबर जैसे होना चाहिए, तो यहां पर फार्मला देंगे कि एक निचे करेंगे नाफ कीजिए एक नर्मली वन लिख देंगे और फिर नीचे लिखेंगे कि अगर इसमें प्लस वन करने ध्यान रखेगा कि जहां फार्मर लग रहा है उससे उपर वाले वैलू में प्लास वान करने पे अगर ओ ग्रेटर देन है हमारा मैक्सिमम जो हमारा फाइब मैक्सिमम है ऐसा है तो यहां पर ब्लाइंग कर दें तो कि ब्राइकेट वह पर आप क्लोज जम्दे कर दिया नहीं है तो फिर जैसा है उस तरह से चलिए दें सिंपल से आप देखिए मैंने क्या किया हुआ है और नीचे के तरफ आप इसको ड्राइग कर सकते हैं तो ड्राइग करने से पहले मुझे यू 3 को फ्रीज करना पड़ा नहीं तो क्या होगा यू 3 से यू 4 यू 5 हो जाएगा जो कि मैंने इसमें समझाया था आपको तो इसके ल कर द्रैक बट क्या होगा कि एक टाइम के बाद इस तरह के एरर आजाएंगा क्यों आगए रहा क्योंकि इसकी पांच जह है यहां पूरा हो चुका है इसलिए हलो सुझी जीडेजी देज़ेशन फ्रम हरप्रीट इस तॉपिक इस तॉपिक इस नॉट क्लियर तो हिम हरप्र इस तॉपिक इस तॉपिक इस नॉट कर देख रहा है यहां पी क्या हुआ यहां पी इस एरर का फॉर्मुला लगा सकते हैं इस आरग क्या करता है इसलिए कि कभी कभी क्या होता है कि किसी नंबर को अगर आप जीडू से डिवाइट कर देते हैं तो इस तरह के एरर आए या जब आप वी लूक अब लगाते हैं या वी आप एसे फॉर्मा लगाते हैं तो तो यह तरह के एरर आपके सिस्टम में दिखेंगे तो यह इसमें इसे इरर्र को हाइट कर देना है उसे इसे कके डरें जालेंगे और इसरा यह होता है कि दो पार्ट होते हैं पहले माँ अपना काल्कूलेशन को डाल दीजिये और दूसरा जो पार्ट होता है ओ होता है कि अगर एक calculation error दिया तो क्या होना चाहिए तो मैंने बुला blank nothing तो हमने inverted command को open किया और inverted command को close किया इसका मतलब हो गया कि nothing blank तो यहां पर blank हो गया अगर मैं calculation सही होगा तो result देगा calculation अगर आपका गलत होगा तो blank कर देगा तो यहां हम इसी feature को use कर सकते हैं तो यह formula हमारा if का है इसको हम क्या करेंगे कि if error के अंदर में डाल देंगे और if error के दूसरे पार्ट में हम कर देंगे invert, open and close और फिर इसको नीचे के तरफ drag कर देंगे इससे क्या होगा कि तो मैं यहां पे अगर 10 जालूँगा तो 10 तक CL आएगा पंदर जालूँगा तो पंदर तक आएगा पांस जालूँगा तो पांस तक अब आपको if सी कोई related problem है तो पूछ सकते हैं हर्पीर सी पताईए क्या problem में इसमें आपको कौन तर टॉपिक समझ में आया को यह जो आपने बताया था कि जब आपने नेम ओफ लिस्ट लिखी थी पूजा नीरज कविता मोहन तो आपने का था कि काउंट करेगा वो सब्सक्राइब पूजा सेवन टाइम्स यहां दुआ श्मझे आ काउजिक्म काउंट है इस पूजा को अगतर में फोजा pri Jestर Oh इसको nis साहिकर ओगा तो मैंने बोला कि आपको पूरा कोलम में दूरन आह और मिवगर और यहां नीचे जीविठाब इन तो हमने जब हम जानते हैं कि किभ भी vary затем इसको हमाई O2 ले लिया तो मैं जब इसको हम नीचे ड्रैग करेंगे तो O3, O5, O6 आएगा तो हमने क्या किया कि यहां इस पे रेफरेंस में हमने O2 को स्टार्ट किया, O2 को खतन कर दिया तो हमने वाले O2 को फ्रीज कर दिया है बोला कि आपको O2 फिक्स रखना है, O से 3, 4, 5 नहीं होना है बट दूसरे वाले O2 के हर फॉर्मूला का स्टार्ट और एंड होता है, A स्टार्ट होगा, A एंड होगा एंड वालो को बोला कि आप इंक्रीज करते रहो वहां से उपर तक की वैलू को ही काउंट करना है, नीचे से मतलब नहीं है यहां पर दूसरा स्टार्ट मिला तो दो दे दिया, नीचे इसको तीसरा तुझा मिलेगा त्री दे देगा क्योंकि इसको रेफरेंस ही उतना मिल रहा है जहां हो फॉर्मूला लग रहा है हम फाल्तु रेफरेंस दे ही रहे हैं यहां पर यहां पर हम फाल्तु रेफरेंस दे रहे थे तो पूरा काउंट कर रहा था और किसी को डाउट अभी जो है फॉर्मूला इसका रहता है अभी इसका फॉर्मूला आपको थोर सा कॉम्विकेटिव लग रा होगा लेकि यह जरूरी है यह आपको सीखना ही पड़ेगा अगर आप एकसल में काम करना चाहते हैं एकसल में फॉर्मूला बहुत जोरी चीज है कोगि इफ के उपर ही हमारा पुड़ा का पुरा का-कंप्यूटर डिजाइन किया गया है कंप्यूटर चोड़िये हमारा life कंडिशन पर हम हर काम पर दो चीज़ होचते हैं ऐसा नहीं होगा तो ऐसा Ёआइसा करूगा अगर ऐसा होगा तो ऐसा करूगा तो इसलिए if बहुत जवरी है लेकिन जो लोग formula वे beginner है उनके लिए मैं कुछ small formulas पहले बता देता हूँ ताकि उनको दिक्कत नहों सीखने में तो जैसे कि हम पहले calculation से start करते हैं कि how can calculate एक छोटा सा हम summary create करते हैं जैसे कि हमने आप लिए name name इसके बाद हमने लिया city उसके बाद मानी जी हमारा quantity है यह हमारा MRP है यहाँ पर हमारा amount है यहाँ पर हमारा GST है फिर commissions है फिर total कर दिया हमने फिर यहाँ पर माली जे मेरा area है यह हमारा date है यह हमारा time है अब यह चीज को समझें कि जैसे मैं कोई entry करूंगा data entry करूंगा तो यहाँ पर माली जे कि हमने location भी है quantity हमने दिया MRP हमने 45 दिया अब मुझे amount automatically calculate होना चाहिए तो मैंने क्या किया quantity को multiply कर दिया MRP से amount आ गया GST हमें चाहिए 18% तो 900 का 18% हमने GST निगाल दिया 2% हमें commission चाहिए तो amount का 2% बस हम percent का symbol लगाना है calculate हो गया फिर इन तिनों को total करना है तो total करने के लिए मैं sum का formula भी apply कर सकता हूँ कि sum में मैंने इन तीनों को select कर लिया यह हमारा sum हो गया या फिर आप इस तरह से भी plus plus करके भी sum कर सकते हैं प्लस प्लस जब कब करेंगे जब आपको खया तो कुछ-कुछ पार्ट को sum करना है या फिर एक दो तिन चाह है इसको करना है लेकिन sum formula हम कब लेते हैं जब बुड़ा एक range को sum करना होता है तो यह असान पड़ता है फिर area में हमने zone दे दिया अब यहां पर क्या है कि अगर आप data entry कर रहे हैं तो date डालने के लिए तो current date डालने के लिए control के साथ आप semicolor यूज करें यहां पर control date आजाएगा जो की change नहीं होगा otherwise हमारे पास एक today का वी formula होता है today का formula क्या करता है current system date देता है but it क्या है कि हर दिंग change होते रहती है तो data entry में इसका यूज नहीं कर सकते बड़ ऐसे सिंग पर यूज कर सकते जहां के आपको current system date को show करना है current system date को show करना है वहां कि इसका यूज आप कर सकते है को current system date पर क्योंकि आज हमारा दिख रहा है today नौ अप्रेल कर लिए 10 हो जाएगा यह automatic system के साथ connected होता है time के लिए आप control ship के साथ आप semicolon कर सकते हैं तो time आ जाएगा और time के लिए कोई formula नहीं होता है बट now का formula apply करेंगे तो system date and time दोनों दे देगा आपको चलिए यह हो गया हमारा अब यहां पर जो calculation है इसको हमें नीचे तक copy paste कर दूँ ताकि हर data के लिए calculate हो जाए तो मैंने यहां नीचे तक copy paste कर दिया अब copy paste करने के बाद problem क्या होगी कि यहां पर default zero दिख रहा है default आपका zero दिख रहा है तो मैं चाहता हूँ कि इस पर default zero ना दिखे तो उसके दो तरीके हैं एक तो आप application की setting change कर सकते हैं file menu बार में जाएए excel option पर जाएए आप एट ढूलना पड़ेगा आप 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 इसको अंचेक करके ओके कर दिजे तो आप यहां पर जीरो नहीं देखेंगा इसके formula इसमें होगा बट जीरो शो नहीं करेगा मतलब कि आप यहाँ डेटा इंटी जैसी करेंगे तो यहाँ पर मैं चाहता हूं कि नीडर्स और यहाँ पर मैं डाल दिया पूने क्वांटिटी डाल दिया और यहाँ पर इमार्पी डाला तो यह अपने आप कैल्गुलेक्शन हो गया का अपने आप कैल्कुलेक्शन आपका हो आपिए अप्लिकशन की है जाना चाहता हूं यह फिर जीरो नहीं है जीरो के जगाओ पे एरर हो हो सकता है जैसे इसे पहले error था या फिर 0 के जगहाँ पर कुछ और भी हो सकते हैं तो यहां पर इस formula आप apply करेंगे और मैंने आपको बताएं कि इस formula कैसे apply होता है कि इसको अंचेक कर देता हूं ताकि बाकी जोब पर 0 में दिखेगा कि इसको अंचेक करना होता है आप आप तो इस तरह कि calculation कर सकते हैं आप calculation में में काम करता हूं मैं कुछ इंट्री कर देता हूं मैं ऐसे sample इंट्री कर देता हूं हुआ है हुआ हुआ है ही पर देट्री अगर आप ने लिखा तो देट लिखने के बाद आप जस्ट्रीक करेंगे तो सारा इंट्री यहां पर आपके सामने लिखेए दिख जाएगा जी हाँ अब यहां भी डेड़ कभी कभी क्या होता है इस तरह के हैस दिखता है तो ऐसा दिक्कत नहीं है क्योंकि इसको साइज नहीं मिल रहा है कॉलम की प्रयाप्त बस आपको कॉलम के बॉर्डर पर डवल क्लिक करना है इस अपने आप ले लेगा यह और यहां तो टोल लेने के दो तरीके हैं आप देख लीजी अब डेटा में फिल्टर नहीं करते हैं तो आप यहां पर इंजली मैं यहां तो टोल लिख देता हूं और यहां पर मैं Sum का Formal लगा दूँगा कि Sum और हमने Range को Select करने के लिए, Ctrl Shift के साथ आप Arrow कीजिए, Select हो जाएगा, Shift के साथ Arrow के Move करेंगे, तो Selection हो पर आप Mouze से भी आप कर सकते हैं, but MRP का मुझे Average चाहिए, तो मैंने यहां पर Average लगया, Average लिखा, average formula आपने लिया और हमने अपने MRP को select कर लिया average फिर मैं amount का total चाहिए अब यहां पे इची देख रहे हैं कि मेरा heading छुप जा रहा है तो confusion ओर ही कि इसमें क्या है तो यहां पर आपको क्या करना है कि मैं चाहतो heading ना छुपे तो पूरे column को select कीजिए और यहां view में आने के बाद आपके पास एक होता है freeze paints यहां पे freeze paints पे click कर दीजिएगा तो अब आपका header fix हो गया अब यह height लिए freeze paints कर दा है मुझे यहां amount का sum चाहिए तो मैं यहां amount का sum लेता हूँ sum आ गया ज़िए gst का चाहिए तो यहां पे भी मैं sum कर देता हूँ sum लगा दीजिए sum हो जाएगा यहां पे मैं commission को sum करना चाहता हूँ तो अलग मैं यहां पे वापस जाते हैं sum करते हैं और यह हमारा sum हो जाए फिर total को sum करना है तो total को हमने sum कर लेए पर इसमें एक छोटी सी problem होगी है क्या होगा problem कि अगर मैं इस पे filter लगाता हूँ और मान लेजिए मैं यहां पूजा को या देव को देखता हूँ filter लागे तो यहां देव का total result दिखेगा पर data यहां पे total देव का नहीं दिखेगा तो इसके लिए क्या करें तो इसके दो तरीके हैं पहला तरीका यह है कि आप जो manually total किये हैं इस manually total करने की ज़रूरत नहीं है आप अपने data को select करें और यहां insert में table होता है table पे click करके इसको table में convert कर देए table में convert करने से क्या हुआ अब मैं यहां पर मैं total row add करूँगा तो total row add हो जाएगा और मैं जिसका इसका sum करने क्लिक करना है मुझे यहां पर sum चाहिए तो मुझे sum को select लिया यहां देखिए सब total का formula लगा हुआ है यह अपने हाँ लग जाता है table में तो मुझे इसका average चाहिए और मुझे amount का total चाहिए sum यहां से इस तरह से sum लगा सकते है तो इससे क्या होगा कि जो filter आप लगाएंगे तो filter में आपका जो visual data होगा उसी का sum दिखेगा मैं यहां filter apply करता हूँ filter में मैंने किया देव तो मुझे यहां पर देव कही total दिखेगा overall total नहीं दिखेगा तो लेकिन इसके लिए मुझे table यूज करना पड़ है बगैर table के कैसे करूं मैं तो इसके लिए बगैर table के लिए कर सकते हैं मैं ctrl z करके table हटा दिया है यहां फिर table हटाने का उपर remove होता है convert to range होता है उससे भी कर सकते हैं तो यहां पर जो हमें total का सब लगाया formula वहीं पर मैं sub total का फॉर्मूला manually भी लगा सकते हैं मुझे यहां पर sub total में हमने यहां पर select कर लिया sub total में हम सिर्फ sum ही नहीं इतने सारे कर सकते हैं average, count, sum sum का number क्या है 9 है तो मैं 9 को select कर लूँगा या 9 को comma कर दूँगा और 9 लिखे comma लिख दूँगा उसके बाद अपना आप reference को select कर लेजे या आपका sum आ लिए ऐसी मुझे average चाहिए तो यहां पर मैंने sub total लिखा अब sub total हमने लिखते हैं तो sub total से भी काम बल जाएगा लेकि उसमें एक problem है मैं बताता हूँ क्या problem है कि sub total हमने यहां पर average दिया पहला ही number ले लिया और हमने result को select कर लिया इसमें problem क्या होगा कि बीच में अगर किसी तरह का error हुआ ऐसे divide by zero हो गया आपका error आ गया सिर्फ sub total ही नहीं किसी फॉर्मले में अगर input error है तो output automatically error ही होगा अगर input error है तो output भी error ही होगा इसलिए हम यहां पर aggregate का formula ले सकते हैं but aggregate का formula अगर आप लेते हैं इसके लिए आपके पास office 2016 से upper version होना चाहिए यहां पर मुझे average के लिए बिलकुल sub total काम करता है बस इसमें देना होता है ignore हमने यहां पर लिखा ignore hidden and error value जिस पर error हो और जो hide हो filter में hide हो उसको ignore करे और फिर हमने अपना result select कर लिए आपके सामने यहां result आ रहा है तो यह aggregate formula इस formula में किस ते के doubt आप लोगो को आप लोगो के पास उसको क्वेश्टन हो तो पूछ सकते है कौन से formula subtotal aggregate या आप शौर aggregate तो सबसे पहले समझ लिजिए कि आपके पास 2016 से अपर बर्जन होना चाहिए क्योंकि 2013 10 में नहीं है aggregate formula क्या होता है सिर्फ हम इस पे ही नहीं अगर आप मान लिजिए कि कोई भी list of data है numbers है उसको sum, average, minimum maximum बगा कुछ करना चाहते है तो उसके लिए अगर आप मान लिजिए मैं sum करता हूँ तो sum apply करते हैं तो तभी तक आपको दीखेगा जब तक उसमें कोई error नहीं हो लेकिन in case इसे आपने किसी value लिया या किसी value को calculate कर रहे है तो आपके value में na, hash या किसी भी तरह का error हो सकता है तो उस case में sum आपका result नहीं देगा रख इसको error को ignore करके बाकी का total देना चाहिए था बट ये total नहीं देगा क्योंकि इसकी property ऐसी है कि अगर इसका किसी भी तरह का error input मिला तो output भी error ही देगा तो हम sum के अलावा यहां aggregate formula लगाएंगे aggregate सिर्फ sum के लिए काम नहीं करता है average, count, count, a, maximum, minimum product इस सबों के लिए काम करता है तो मुझे sum चाहिए तो मुझे sum का position क्या 9th है तो मैं manually 9th लिख दू यहां पर arrow की इसकी ऊपर आओ और tap को प्रेस कर दो उसके बार यह पूछता है ignore क्या करना है इतने से value को आप ignore कर सकते हैं लेकि इनकी जरूरत नहीं बढ़ती है जरूरत है सिर्फ यहां पर आप error दे सकते हैं कि ignore error value अगर आप filter में भी ignore प्रवाना चाहते हैं तो ignore hidden row and error value साथ number है इसके number को manually लिख दे या select कर दे अब आता है यहां पर अपना reference देने के लिए कि आपको sum किसका करना है वह हमने data को select कर दिया एंटर मार दिया फिर आपका sum दे दिया error को ignore कर दिया तो अगर आपके inputs में कोई error है उसके calculate करना चाहते है तो aggregate का formula apply करे error को ignore कर देगा aggregate का लवा को और formula यूज करेंगे तो फिर error को ignore नहीं करेगा तो उसके लिए अभी क्या करना पड़ेगा हमने जो अभी आपको तीसरे number पे बताया था if error इस if error का use करना पड़ेगा इसके बगल में यहां कि if error अगर यह error नहीं है error हो तो 0 देदेगा error वाले part पे 0 देदेगा फिर आप यहां संबगा सकते है अगर अगर arrogant formula में if error की जरूत नहीं और किसी को doubt है अगर अगर नहीं है आगर बढ़ते है अगर इसमें कुछ और formula है जिसे कि मुझे max h count हमने बताया कुछ fix conditions वाले formula के बारे में जिसे कि हम count भी लेते हैं तो count का formula होता है जो कि count number करता है कि इसके अंदर में number date time को अगर मिलते हैं तो उसको count कर देता है अगर आपके बीच में किसी तरह के character आ गया तो count से बाहर कर देता है count से बाहर कर देगा उसके बाद हमाने पास आता है count A count A क्या करता है number और text number और text हर चत्रह की value filled value को count करता है blank को ignore करता है जिसने मैं इसको select कर लिया count करके बता दिया कि 27 increase है अगर मैं किसी को delete कर दूँ तो A इसको ignore कर देगा और blank को ignore कर देगा तीसा हमला होता है count blank count blank क्या करता है just blank value को ही count करता है एक selected area में कितने blank है तो count करेगा data fill होगा तो इसको नहीं रखेगा और count if तो आप जानते ही है कि कि किसी particular range में आप यह देए सकते हैं right area कि यहां पे मुझे पूजा चाहिए कि cell को select कर लिए आप manually पूजा लख दीजे इसमें तो पूजा को पूजा को पूजा मुझी तरह से आप आपका average का formula है सम का formula है मतलब कि मुझे इसमें पता करना है कि पूजा ने total कितनी quantity और कितनी सम किया है मुझे क्या करना है कि पूजा की total quantity कितना कितना सम किया है और किस average से लिए मुझे क्या करना है मुझे अगर manually निकाल होगा कैसे निकाल होगी कि पूजा के यहां filter करेंगे filter की filter की filter करने के पास इन तिनों का total लेके फिर यहां पे हम लिखेंगे करने की जुरूत नहीं है हमारे पास sum if का formula है अभी आपने sum को परहा हमारे पास sum if का formula है जो की condition के बिहाब पर sum करती है जैसे कि हमने यहां इसको select किया कि इसको sum के 3 input है देख लिए range, kited या and sum range range मतलब कि किसमें हमें match करना है हमने बोला कि name में match करना है हमने बोला फूजा को match करना है sum किस्ता करना है हमने बोला quantity को सुम करना है यहां इसने दिखा दिया है column a में जहां-जहां फूजा है उसके column c में जो value है उसका sum क्या है मैं दुवारा एक और लगाइप बताता हूँ आपको के लिए कि sum if हमें range हमें match इसके range का recording करना है उस range को select कर लिया उसके बाद criteria हमने select कर लिया कि मुझे क्या match करना है उसके बाद हम यहाँ पर sum range को select कर लियते हैं उसी तरह से अगर मुझे average लगालना है तो एक तो average का formula हमने लगाया है तो average के formula क्या करता है यह average निकाल के लेता है मुझे average overall का नहीं चाहिए मुझे overall का average नहीं चाहिए मुझे particular person का average चाहिए तो यहाँ पे हम average if का इस्तिमाल करेंगे और sum if की तरह इसको भी use करेंगे कि range criteria और average range आपको यहाँ दिख जाएगा अब यहाँ पे एक चीज और भी है जैसे कि आप मांग लिजिए कि ओम कोई समझे कहीं पे ओम है और कोई पे ओम सिंह है अब दूने हमारे एक दूने person एक ही है बट नाम अलग अलग लिखा गया है इसने शॉर्ट ने मिद्या किषिने फूल ने मिद्या जैसे कि city में डेली और न्यू डेली हो गया तो अगर मैं यहाँ पे ओम लिख दूँ तो इस ओम सिंह को consider नहीं किया consider करेगा कुछ नहीं इसके आगे और पीछे आप star sign लगा दीजिए तो यह like command के तरफ work करेगा और यह आपको total कर देगा तो इसका यूज आप कर सकते हैं लेकिन मुझे multiple condition मुझे पता करना है कि पूजा ने नीचे पूजा है पूजा ने डेली में कितना से लिखिया है मुझे यहां पर देखना है कि हमारे पास condition है कि पूजा और डेली कि पूजा ने डेली में कितना से लिखिया है मतलब कि यहां में मेरे पास multiple conditions है तो sum if अगर आप लगाते हैं तो sum if कहता है कि मैं एक ही condition के भी हाँ पे चलूँआ लेकि मुझे multiple condition चाहिए तो यहां नीचे आपके सामने sum ifs का formula है sum ifs का तो sum ifs को हम select करते हैं यहां पे आपके सामने दिखता है sum range sum range में मुझे किसका sum करना है quantity का sum करना है तो पहले आपको अपनी sum जिस range का करना है जिस colon का करना है colon आप देती जिए पहली match किससे करना है तो हमने बोला name से क्या match करना है criteria तो हमने बोला पूजा फिर बोलता दूसरा range कुन सा है हमने बोला कि हमारा colon V है तो देली ऐसे 3,4,5,6,7 आप ऐसे condition देज़े उसके यहाँ पे आपको total करके दे देगा कि इसमें पूजा का देली में कितना सामने है 50 और 20, 70 यहाँ रिज़ल 70 दे रहा है जब आप sum ifs लगा सकते हैं ऐसे यहाँ पे आपके सामने average ifs है average ifs भी यूज कर सकते हैं और उसका भी same condition है कि आप average range को select करने पहली criteria को select करें criteria दें उसी criteria range को select करें और criteria दें enter मारें आपके सामने average आजा रहा है और जब as sum ifs some ifs और average ifs है तो हमारा count ifs भी होगा मतलब कि मुझे पता करना है कि पूजा डैली में कितना बार repeated है तो हम यहां पे count ifs का इस्तमाद कर सकते हैं यहां पे criteria देते पूजा criteria 2 इसमें criteria देते चले जाएए कुछ count डैल्स कुछ होता नहीं इसमें हमने sums लेटर देख लिया हमने average लेटर देख लिया हमने counts लेटर देख लिया हमने counts लेटर देख लिया amount कितना है तो यहां पे हम देंगे max का formula max और यहां पे हम select करेंगे अपना data और result आएगा कि 90 सबसे highest है और सबसे lowest कितना है तो यहां पे formula आता है min और यहां पे आपको minimum value show कर देगा कि highest 90 है और lowest 20 है यह आपका max और min का formula है लेकिन अगर आपके पास office 365 है तो max ips का भी इस्तमाल कर सेक्टर जैसे हमने sum ips का इस्तमाल किया है और जहां कर मुझे उम्मीद है कि आपको के सिस्टम में office 365 आपको यहां आपको के पास maximum sale कितनी है तो यहां पे आप max ips का इस्तमाल कर सकते है यहां पे आपको max range किसका maximum चाहिए तो मुझे चाहिए quantity का काइटरिया पहला खुट जा है तो हमने बहुत आपको काइटरिया वान फूजा दूसरी डैलीपी भी देखना है तो भी कर सकते हैं तो 73 is the maximum set यहां तो multiple condition भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें मैंने एक ही condition भी अप्लाई किया है इसमें multiple condition भी अप्लाई कर सकते हैं तो यह summarization formula थी इसमें कोई doubt आप लोग को कोई formula को दूबरा चाहते हैं हलो हलो कोई doubt आप लोग को नहीं clear रशो ओके तो यह हमारी summarization की skills थी उसके बाद हम बात करते हैं look up की look up मतला कि max ने बता दिया कि 90 से maximum sale है बड़ हमें पता किया चलेगा कि आखरी में कौन सा person जिसने maximum sale किया इवी दुजरनल जूडी है तो इसके लिए दो formula यूज कर सकते हैं क्योंकि D look up ने लगेगा क्योंकि V look up चलता है left to right क्योंकि बीच में तो मुझे इस तरह से उल्टा नहीं चल सकता इसमें सबसे पहले match का formula लगाएंगे match का formula क्या करता है कि किसी भी cell value को एक range में और दून के बताता है कि एक अबलेबल है या नहीं हमने formula लगाएंगे look up value look up range और यहां पर हमने 0 दे लिया exact match तीसने बताया आठ मतलब कि 90 available है बट आठ में नमबर रोपे कितने नमबर रोपे आठ में नमबर रोपे यहां तो आठ मा नमबर रोण इसने नहीं बताया यह रोण नमबर नहीं दिखाया इसने count कि यहां से कि यहां से इसने count किया कि one two three four five six इससे कोई मतलब इसको नहीं कि रोण नमबर ही counted नहीं यह count करता है कहें से भी लगाई है count भी करता है अब मुझे आठ में नमबर रोग की पहले नमबर कॉलम की value चाहिए पहले नमबर कॉलम की वैल्यू चाहिए तो इसके लिए हम इस्तमाल करेंगे ओ फॉर्मुला इंडारेक्ट का इंडारेक्ट क्या करता है कि इसके अंदर आप एक डेटा डेंज दे दीजी और आप बताईएं कि इंडारेक्टरेमा की जगह में की लेकर होगा हुए है। और फिर बताएगे कि रोल नम्बर आटमा है, कॉलन नम्बर वन है, रोल नम्बर आट और कॉलन नम्बर टे, तो यह आपका नहीं ने देगा, अब जो आट हमने मैनूल लिखा हुआ है, इस आट को हम इस मैस के साथ कनेक्ट कर देगा, अब यहाँ पर मैक्सिमुम नाइंटी यहां में मैक्स के लिए आप बस मैक्स का फॉर्मुला प्लाई कर लिजिए, और नेम के लिए आप इस तरह से मैस का यहां मैस लगाई है, और मैस में इसको सलेक कीजिए, नाइंटी को और अपने डेटे इसको चेक करेंगे, यहां यहां इंडेक्स का फॉर्मुला लगाए होका है या इंदेक्स में अपने डेटा को स्leqt करें कोमा आफमा नंबर हो पहला भखो मुझे सिटी चाहिए होगी थुसरा घुख से क्टिस करेंगा कोम नंबर के जगह हो गया इस इस हो गया मैं यहां इसे मैज रिके जो M13 का रिजल्ट है वह हमें मैज यहां पर दे दिया बट मुझे इसको यहां रखना पड़ेगा तो जो हमने पहली जो सीट पे समझाया था फॉर्मूला को मर्ज करना अब यहां देखिए यहां इस चीज को मैं फायदा में लूँगा हम मैज को कॉपी करते हैं और यहां पर जहां में मैनुवली M13 लिखा हुआ है उसके जगा पर मैज का रिजल्ट देरेता है अब इससे क्या हुआ कि मुझे अगर मैज को मिनमम चाहिए कि सबसे कम किस्रिक किया है तो मैं सिंपल मिन का फॉर्मा लगाऊँगा और मिन के फॉर् मैज और इंडेक्स इस तरह से लगा सकते हैं बट एक प्रॉल्लम है क्योंकि जो इंडेक्स फॉर्मॉला है उसमें मुझे डेटा का रेंज दना करता है अब कलके डेट में आपका डेटा बढ़ता है या घड़ता है तो दिक्कत होगी आप तो यहां भी रेंज बराना और लगा जाएगा तो यहां पे क्या करेंगे है कि यहां हम में मैस्ट की जगह एक फॉर्मॉला होता है ओसलि मैज चित्बह काम करता ना हो वह उसी से क्राउंट कर लेता है तो हमने बोला कि मैं डेटा एवन से स्टार्ट है अब बोलता है रो कोंचा चाहिए तो सेवन चाहिए आप मैंच में तो मैंने आट और वन दिया था और साथ और जिए रहे तो यह कहें कि एक छोटी से प्रॉलम है को काउंटिंग जीरो से स्टार्ट करता है अब उसको आठ काउंट करना है तो जीरो से स्टार्ट करेगा तो साथ तक ही उसके आठ बूट जाएंग मैंच जो हम इंडेक्स में देंगे उससे एक कम वैलू आफसेट को देगा और इसमें डेटा आपका कितना में बढ़े गटे उससे मतलब नहीं है बस सेवन के जगा पे आप अपना मैंच को कम माइन कर दीजिए यह आपका बिलकुल दी लुक अप कितना वार्ट करेगा जो किसी को डाउट है इस पर कि अब डाउट तो नहीं है बाद प्रैक्टिस काफी करने पड़ेगी तभी नॉलेज में अनलब में मेंटेमेटिक्स को प्रैक्टिस जैसे करना पड़ता है अब आपकी कमांड आ रही तो आपका काम जो है बहुत जज़ादा आप में अपर सकते हैं तो यहां पर ब्रेक देते हैं को कि मैं देख रहा हूं का आपके नंबर टाइम हो गया है तो आपको कहीं बोर हो रहे हों तो हम 10 मिन का ब्रेक लेले ठीक है सब रहा हूं को यहां यहां थेख रहा है थेख है तो आपके ले सकते हैं तेन विनाट सब क्किशन के अपके में दो नाट गज़ें तो इनीवरी इस माइंड सो बेटर टेक अ ब्रेक अब जिसे कि कभी कभी क्या होता है कि हमारे पास जो डेटा आता है कि वह डेटा सही फॉर्मिट में तो हमें आउस डेटा को अपनी हिसाफ से फॉर्मिट करना परता है थिस फोरर एजान पर मेरे पास कुछ नंबर साँ है इस तरह से इस तरह की numbers है मुझी क्या करना है इसमें से 4 digit की जो number है उसको 사्थ करना है जो 4 digit की number है उसको 사्थ करना है तो इसके लिए आप फॉर्मा लगाएंगे left का left मैं इसको सेलेक्ट किया और नंकाव क्रेक्टर दिया कि मुझे इसमें चार डिजिट को अलग करना है इसनि चार डिजिट अलग तो या लास का तीम विजिट हमेरा अलग करना है कि ऐसकी क्या करेंगे यहां हम राइट के कॉम्या लगा ब्रस्का बो लेंगे कि लास्ज के त्री डिजिट को अलग करता है अब बस इसमें प्रणिया उगा कि आपनी पता है जिए एक वधिते भी को अलग करना है टो आहिए लिए तो यहां हमारे पास एक फार्मूला अब फार्मूला होता है, Find and search का, हमस्को सेलेक्ट करते है, कि क्या करता है कि हमारे डेटा में Search का खकि बताते है कि एक करेक्टर है या नहीं है, है तो उसका count क्या, just like match की तरह, मैच क्या किया था तो मैच क्राम था कि एक एरिया में वैल्यू को सर्च करना बट एक क्या कर रहा है कि यह आपका एक तो यहां पे हमने क्या किया तो इसमें एड़िट को फाइन करके बताया है यहां पे कि एड़िट की पोजीशन क्या है तो हमें पता चल गया कि 4 4 है मतलब कि हम लेफ्ट का फाम्मल लगाएंगे तो इसमें से मुझे 5-1 मुझे करना है 5-1 5-1 तो यह हमारा फिक्स होगे अगर करके रेट में लेटर इसमें बढ़ते गड़ते हैं तो यह अपने आपके चेंज ही जाएंगे तो हमने क्या किया हमने जस्त फाइंड का फाम्मल लगाया फाइंड में उस पर्टिकुले क्रेक्टर जिससे पहले जिसके बाद हमीं निकालने हैं उसकी काउंट दे दी और हमने उसको लेफ्ट में यूज कर लिया पर राइट का क्या? तो हमाले पास एक formula होता है lane का lane formula क्या करता है कि complete length देता है तो हम क्या है हमने क्या किया यहां पे right को formula apply किया right के formula में बोला कि इसमें इसकी complete length मैं से minus कर दीजिए हमारे find का result जो कि add the rate है तो इससे मुझे पता चुछ जाए है कितना डिजिट लास्ट देता है sir can you please come again on this add the rate मैं बता रहा हूंगो हमने क्या किया हमें क्या करना है कि हमें अलग अलग करना है मुझे यहां से separate करना है कि इसमें से numbers अलग हो जाए और जो बैंक हो तो हमेरे पास सब्सक्राइब पता है कि हाँ आश्ट में बैंक इन लिजिटका है और नंबर चार्ट जिटका है तो हम लेफ्ट और राइट लगा देंगे तो यहां पर हमने एक कर दिया और फिर हमने राइट और लेफ्ट लगा लिया अपनी हिसाब से बट इसमें कि पास कौनसा है अब से देखा कि अहां कि अधिरे ट है तो हमने पता जो कि एमारा उस एड्डिरेट का प्रीशं क्या है किडिकने क्रेक्ट्र बाद याँ पहले है तो हमने इसके लिए और स्थ दूने परमल एक जैसे लगते एक जैसे वर्ड करते है यूज़ किया है तो हमने दिया कर दियर हमने बोला कि एवद में आहां पर इपिआज अब इसने बता दिया आपका हिए एवन कि बाद वान क्यों लगा आए वान मतलब कि ए धुनना कहान से स्टार्ट करेंगा हमने बहुना तो इसका दे सकते हैं यहां पर जरूरी से नहीं बताया कि अधरेट का पोजीशन आजमा नमबर क्रेक्टर पे हैं आजमा नमबर क्रेक्टर एड़ेट है तो फिर मैंने यहां लेफ्ट का फॉम्मुला है बोला कि हमारा नमबर साथ है और में लेफ्ट से अधर्द हने के लिए लाइट फॉम्मुला है इसकी कंप्लीट लेफ्टर प्रूमुला कि वां दे अगली बार में यहां पर नमबर और एड कर दो हो तो 910 हो जाएगा तो फिर वह तो तो 8 ही रहेगा ना नहीं क्यों 8 और आएगा, चेंज उतर आएगा, नहीं बट हमने ऊपर जो फॉर्मॉला है वो चेंज कर दिया, हमने 8 कर दिया उसको, आप यह वहले पॉलम हाँ, इसमें देखी हाँ हमने बात क्मृ्पीट हो देजैंज। तो कि यह डालेमिक होगी है तोप वाले कॉलम पे क्लिक करना प्रक्षिक नुट अब करना है यह नुट वाले को लुट करना अपने था इस दिजन मैंनस वाइवन वान मैंनस वन इसका यूज कर सकते हैं तो लेफ राइन हमारा होता है और लेंड जो अलग अलग करता है कलिकर आए अब सिस्टम में आगर लिए लिगता है तो तरह का होता है क्यों यह होता है जो त्सक्राइम यही होता है हिए प时间 स्टाइरे को भी इस्टाल करके समय उपर 4 जाए यूंत मतलब मेरा system क्या है मेरा system ए mmdtyy तो मैं आज का date आगर आपको लिच के भेजा अगर का system dtyy और पर है तो इस स्वेथ हो जाएगा 9-4 मतलब की मेरा 9 अपरेल है वह आपका 4 September को सलूशन नहीं है बती अगर किसी को भेजते है। आपको लगता हैै कि इस तकी पॉल्म हो सकती है तो डेट को डेट फर्मले में भेज दे आम । ए हैं तो डेट मन्त ڈाल दियाए और दे डाल दिया आज का डीनफ होने किसी भी system की किसी भी format पर जाएगा तो जैसा है वेसा ही रहेगा को bound set नहीं होगा अहुआ अगर मतसर फार्मेटस और स्रास में मुद तो तब तो च defend नहीं होगा ना तो Pomade만 करने वुढ़र है हमने आपके फॉर्मेंटिंग कर्ड पताया था कि फॉर्मेंटिंग किसी भी कंडीशन में आपकी ओरिजिनल वैल्यू को चेंज नहीं करते है तो श्रेक हो जाएगा ऐसी प्रॉल्म होती भी है कि कभी कभी हमारे सिस्टम का डेट डन लेना है तो टुड़े का फॉर्मुला है अगर आप यहां के नाओ कर दें आपका डेटन टाइम का फॉर्मुला आता है किसी डेट में कुछ दिन जोड़ने है तु मैं क्या करोंगा कि इसकी अपॉर्ड प्लस 20 करते हुआ है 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 कि देट में तीन महीने जोड नहीं है तो हमारे पास फॉर्मुला होता है इसको लिया और यहां पर हमने अगर माइनस करना हो तो माइनस करना हो तो माइनस करते है इसका इसका यूद दर्स तारिक महीने किये है तो मुझे हर महीने का डेट ही चाहिए हश्षा हां के इसे एक महीने का अधृ में किया है यहां हमने तेंट में 1 मह जोड़ कर्ना चाहते है अधिय। एक मत्ना चाहते हैं जैसे कि यहां पर देखे हमने क्या हुआ है हमें कि में टेंथ में एक महां ओडुना हुआ तो यहां कि मैं तीन महां जोड़ना चाहता उंथे कि तो अप्रें है यह से थैंक यू यह हो गया उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं इसमें यह हमें डेट की कलेकुलोईशन हो गए अब किसी डेट में अगर आपको ज्यादा लंबा गैप दोना हो तो क्या करेंगे जिसे मुझे इसमें दो साल चार महिने और तीस दिनाएड़ करने अब इसलिए को फॉब्ला नहीं बट हमारे पास कुछ फॉब्ला हों जैसे की इयर का फॉब्ला हेckt इसमें से इयर को L and मंत का formula है जो कि इसमें से month को track करते है और day का formula है जो कि date में से day के formula को track करते है और वापस हमारे पास date का formula है जो कि year, month and day को आपस में join करते है तो यहाँ पर इसका benefit हम ले सकते है यहाँ पर date, date में मैं यहाँ year दूँ year और इसमें हमने plus कर दिया 2 फिर वापस हमने बोला कि आप month अलग करो इस date से और उसमें हमने plus कर दिया 4 और फिर हमने day को अलग किया और इसमें plus कर दिया 36 तो यह आपके सामने है date, year, month और date तो हमने separate किया फिर इसमें plus करते है enter मारी है देखिए आपके सामने जूज जाएगा जैसे क्या होगा पतातों आपको कि year में दो साल जूरेगा तो year change हो जाएगा 20 से 22 हो जाएगा month में charge उरेगा तो आपका क्या हो जाएगा four and four eight हो जाएगा और day में 36 एड़ हुआ तो 36 एड़ हुआ तो 9 और 36 एड़ होने के बाद क्या हो जाएगा 45 तो एक महिना एड़ करके 15 आपके सामने 14 आपके सामने डाल देगा 14 15 मन्त के डिपेंड करेगा के 31 है तो 31, 30 है तो 30, 25 और 20 इस तो जोड़ सकते है अब बात करते हैं दो देट के बीच में difference निकार लेगा तो difference in the day में निकारना है आपको तो आप latest date माइनस oldest date करते हैं अगर difference में आप Saturday and Sunday को हटाना चाहते हैं कि सट्रेस अचाहते हैं कि सट्रेस अचाहते हैं तो आप Network Day में अचाहते हैं तो आप Network Day में नेट वाकिंग डेज लगा सकते हैं कि सट्रेट अचाहते हैं कि सट्रेट को इंग्नोर कर देगा या फिर कोई Holy Day लिस्ट हुआ उसको भी इंग्नोर कर देगा तो आपके कंपनी सिर्टा पर संदे को चुपती होती है तो NetworkDates.intl हमने यहां में यहां पर स्टाट डेट और में यहां पर आपना weekend स्लेक्ट कर लिए कि मेरा स्टर्डे सिर्फ होता है सब्सक्राइब मुझे महीने में या किसी का डेट ओवर्स निकांगा है हमारे किसी का 10th July 1987 डालता हूं और आज का डेट के लिए यहां पे मैं तुड़े का फॉर्मॉला अप्लाई करता हूं अब में इस पर हमारे पास फॉर्मॉला होता है डेट डिफरेंस यह आपका एटिंस फॉर्मॉला है लिस्ट में शोर नहीं करेगा आपको मैनुल लगाना पर नहीं करेगा अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कितने महीने महीने कितने हुए तो यहां पर वापस आप डेट डिफरेंस का फॉर्मॉला डालेंगे स्टार्ट डेट, कॉमा, अंडेट और यहाँ पी मैं एन अगर डालता हूँ कब महीना पूरी के पूरी डिफरेंस इनका मन्त आ जाएगा तो मैं यहाँ पे YM करनेता हूँ यह के बाद का महीना तो 6 आ गया और वापस से डेट डिफरेंस में हमने स्टार्ट डेट कॉमा, अंडेट और यहाँ पे हमने डाल दिया MD महीने के बाद का डेट महीने के बाद का डेट डाल दिया यहाँ पे 2 आ गया तो एज हो गए 32 साल 6 महीने और 2 दिन किसी उडाउट है इस में तो किसी का एक्जैक्ट वाट डेट इस तरह से निकाला जा सकता है अब लोग कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं फिर एक की कॉलम में तीनों चीजे निकैस निकालेंगे एक ही कॉलम में तो नहीं निकलेंगा तीन पहुमले आपको लगाने पर रेंगे combine करेंगे हम यह क्या किया कि यहाँ पर combine किया combine करने में यहाँ आपको चीआप समय कमाइन करने के इसमाइन करना है मैंने का इस्त्माल रहता हूं न sanctions कर देता हूं और यहां देगे सद्रीत कुमार होगा तो सेम इसी परा से मैं का करऊगा कि इस फॉर्मुले पर कॉपी नरे पर यहां ऑन पर लगां सब्सक्राइब यहां पर यह लिख देता हूं यह यह जो भी आपना चाहिए और फिर एन परशेंट यह स्पेस देना जो रही है तो मैं मंत वहला फामला अप्लाई कर देता हूं और फिर इसमें देता हूं को सब्सक्राइब कर कोशिएंट है मांंग्स अगे आएन आए और से फिर देट के लिए डेट का रहाई कोपी करती हूं का त्रीट और में देट करता है और है कि यह सर कि लिए कर सकते हैं जैसे कि अगर आप कुछ डालते हैं इसमें मुझे मान लिजे की जोड़ना है अगर आपका टाइम फॉर्मेट में है तो आप प्लस कर लीजिए आपका रिचल्ट आ जाएगा इसके लिए उपाएगा है कि हम टाइम में प्लस हमारे पास इसे डेट का फॉर्मूला था ऐसे यहां पर टाइम का फॉर्मूला होता है है इसमें आप आवर ुडाल सकते हैं मिनट डाल सकते हैं और सेके डाल सकते हैं वो टाइम में कनवर्ड करके एड करएगा काई फॉर्मूला होता है टाइम को डिफ्रेंस रिकाना है जिसे आपर दस बजे ऑफिस आए और साम को छे बजे आप ऑफिस से जा रहे हैं कितना गंट आप नेगाम किया अब 6 आगर डालते हैं तो आपको यहां PM डालना पड़ेगा ध्यान रखिया वरना फिर ओम सेलेट कर लेगा हो इसले मैं हमेशा 24 आवर को यूज करता है ताकि यहीं कंफ्यूजर एम प्यूजर ना हो उसके बाद मैंने क्या किया कि लिटेस टाइम माइनस उल्डेस टाइम करतीजिए आपका यहां पर आजाएगा बट अगर मैं आज दो पहर में दो बज़े गया ऑफिस और रात को मैं तीन बज़े ऑफिस से आउट होगा कितना क्यान दिया तो यह फीचर इस पे वर्ट नह लिखना पड़ेगा जैसे कि कि आज आज ऑफिस गया दो बज़े और ऑफिस से वापस आया लेटेस डेट एंड टाइम माइनस उल्डेस टेंट टाइम आपका टाइम यहां आ जाएगा और फिर इसके ऊपर जो है आप टाइम का फॉर्मेंट में अप्लाई कर दीजिए उसके लिए आपके सामने टेक्स्ट का फॉर्मला होता है स्कॉायर रिखिट में M कीजोई में मीनट के अज़ए आग साकर करते हैं, तो सब्श करते हैं, यह करते हैं कि देट की कैल्कुलेशन में किसी को डाउट है आप लोग को तो पूछ सकते हैं आप लोग यह सर इसमें जो आपने टैन हावर और एटीन हावर लिया है वहां पर हम सिक्स एम करते हैं जब तो फॉर्म्ला कैल्कुलेशन करें पर नहीं करेंगा ना क्योंकि करेक्टर भी उच्पे साथ होगा सुनीं सुनीं आप एम पे एम कुछ भी लिखती कोई प्रॉल्म नहीं है आप यहां पे 6 लिख रहे हैं तो 6 एम डाल पर एंटर मारते और आटमार्टिक सीव सिक्सें में कर दो जाएगा टाइम कर लिए एकसल की फेसलेटी है कि अगर आपने माली जा में आठ और एम एक सांस लिख देंगे तो दिक्कत होगा बट आठ के सांस अगर स्पेस देते हैं तो आठ एम अर्टमेटिकली ओर ले लेता है बट आप स्पेस डाले हैं दूसरी चीज़ आप जो है सौट डेट को लॉंग ड सकते हैं मतलब कि यहां अगर मैं शिक्स एम करना हूं तो यहां पर रिजर्ट कुछ नहीं आएगा तो कभी भी लोवर तो हाय नहीं होता है इसलिए तो मैंने यहां पर डेट और टाइम को एड़ किया था यह आपको अगले तिंग कि छे बज़े है तो आपको दोनों में टाइम के साथ इस तरसे टाइम पो लिखना पड़े के साथ क्लियर है कि डाउट इसमें कि यह सर्ट अगर मैं यह सर्याइश्ट प्रूम आप लगों में से किनको वी लुक अप नहीं आता है कोई है जिनको वी लुक अप ना आता हो यह सर्म मुझे नहीं आता है तो वी लुक अप क्या है चालिए वी लुक अप को लुक अप में थर्ड करते हैं आप जो अपने क्या किया था आपने अपने डिजर्ट देखने के लिए आप अपनी इन्वर्सिटी की विप साइट पर गयते अपना रॉल नमर डाला आपका डिजर्ट आगया था आगया था अजारों लागों बच्चों ने रिक्जाम दिया था अजार लागों बच्चों से आपके रॉल नमर को ढूंके निकाल दिया भाष webcam अपने अकवं देते हैं और आपकी ुडी टरिटी पूरी हिस्टी और हरे चीज निकाल लता है ऐसे अऀन आप अपने एफिरिय्ट डेते हैं तो ह करते हैं कि आपका पूरा ह। आप डेटीएट को अपका ही बहुत ही होता है कि एक यूनिक वैलू की अकॉर्डिंग किसी डेटाबेस में से डेटेल्स को लुक अप कर जैसे आपके सामने मेरे एक छोटा सा डेटा है को आप देख रहे हैं इस डेटा हो सकता है बड़ा भी हो पर छोटा मान लिजे इसमें से क्या होआ कि आपके बहुत ने आपको तीन चार स्रीयर नंबर या इस इनिक कोड मान लिजी सेल्स कोड समझ दीजिए सेल्स कोड आपको बेजा कि मुझे इसके डिटेल दो तो सेल्स कोड हमें दिया गया तो अगर मान लिजे मैं वी लुक अभी यूज ना करू तो मुझे जाके सेल्स कोड को फाइंड करने पड़ेंगे फिर उसको कॉपी करके और फिर यहां पी पेस्ट करने पड़ेंगे इस तरह से तो यहां पी वी लुक अप का यूज होता है वी लुक अप मतलब वर्टिकल लुक अप मतलब कि इस जो हमारा सेल्स कोड है यूनिक आईडिया है इसके विहाप में से मेरे इस डेटा में से डेटा को लुक अप करना VLOOKUP लगाने से पहले चिसके अधिहान लगना कि आपके data में कोई unique code होना चाहिए या name unique होना चाहिए दूसरा और जो unique जिसके बहाँ पर आपको ढूनना है वो आपका पहले column में होना चाहिए कोईकि VLOOKUP left to right चलता है तो यहाँ पर हम VLOOKUP का इस्तिमाल करेंगे LOOKUP value और यहाँ data में जाते हैं और हम selection में start करेंगे अपने उस unique number से तो हमने बोला कि A2 मतलब कि जो sales code है उसको लो और A से के L में ढूनो अब square sheet कहता है कि मैं किसी एक cell के data ही show करूँगा किसी cell पे किसी एक cell के data को ही lookup किया जा सकता है अब यहाँ पर एक problem आ गई आपकी कि यहाँ पर आपको देना पड़ेगा column number इसे मुझे name चाहिए तो मुझे यहाँ name का हमने यहाँ पर दे दिया कि दूसरा number चाहिए और यहाँ पर हमने comma zero कर दिया तो हर column के लिए आपको वापस we lookup one by one लगाना पड़ेगा सबसे परें we lookup लगाएंगे lookup value फिर आप अपने टेबल में जाएंगे और अपने unique id से आगी के तरफ select करेंगे और बोलेंगे कि कौन से कॉलर तीसरा number कॉलर और यहाँ पर exact match के लिए 0 दे दीजिए false या 0 दे दीजिए एक्सम में 1 equal to true and 0 equal to false होता है इसी quantity के लिए same दीजिए इस तरह से इस्तमार पर अब यहाँ पर एक आप लोगों को सोच रहे होंगे कि मिले पास अब 30-40 column होगा तो कापी दिक्कत हो जाएगी क्या फिर एक-एक कटके इस तरह से लगाएंगे कि मैं MRP के लिए अलग अलगाऊंगा तो दिक्कत होगी तो कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ड्रैग कर देते हैं ड्रैग भी किया जा सकता है या कि फिर column नंबर तो आपको मेनूली डालने ही पड़ेगे तो आपको formula से में बस सबका column नंबर अलग अलग है तो तरीके हैं जो कि आप easily कर सकते हैं पहला array का formula आप पहले देख लें कि किस column का number क्या क्या number है हमारे data में और उसके बाद आप पहले पूरे area को select करें जहां तक आपको formula लगाना है फिर आप the look up को लगाएं जैसे normal लगाते हैं उसी तरह से लगाएं बच इसमें जो अपना column नंबर आप जो मेनूली लिख रहे थे एक करले वाइक में सारे column नंबर लिख दीजिए अपने field के sequence के according आपकर यहां पर 2,3,4,5,6,7,8,9,10,12 और फिर comma 0 for a jack match और फिर इस पर enter शिर्प नहीं मारें इस पर हमारे इसा करते हैं कि आपका पूरा data आपके सामने दिख रहा होगा but date and time का format आपको चेंज करना पड़ेगा date के लिए control shift hash और time के लिए control shift add the rate करने जिए यहां पर आपके सामने आपके लिए तो ही मैं इसको दूबारा समझाता हूं समझ लिए आप लो मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों के समझ में नहीं आया हूग we look up हमने look up value को select किया data में गया अपने data को select कर लिया कॉमा curly bracket में curly bracket में हम सारे numbers लिख देंगे इसमें जोड़ी नहीं के 1,2,3 sequence के लिखे आप अपने column के sequence के according लिखे कल्दी बैक में क्लोज करें कॉमा चीरो और यहां क्या करेंगे control shift enter इसको बोलते है array वी लुक अप बित आयरे तो वी लुक अप आयरे में कोई डाउट है अब लोगों को सबको clear है सब्सक्राइब देटा में वापस जाईए डेटा में याप रहा है असर शीट में जाए वापस असर शीट में जाए वापस अ हो गया सरव इसमें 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 अगर हमें अगर उपर हमें इसमें वो लगा 紫िल्टर लगाना साथनी वी लुक अमें आपस नहीं होगिया feeling एक सेकंड पिटर लगा यह इसका दूसरा तरीका है समझ दीजिए दूसरा तरीका क्या है मैंच अभी थोड़े पहले आपके मैंच पढ़ाया था कि मैंच पढ़ाते समय हमने आपको बोला था कि मैंच वर्जंटर वर्टिकल दोनों चलता है यहां दो यहां भी हम मैंच कर सकते हैं कि हम यहां के हर किसी किनी कॉलम कर दो चाहिए है मैं यहां पर मैंच फॉर्मूला मैंच फॉर्मूला यहां लगाऊंगा और मैंच फॉर्मूला बताएगा कि इस बेन का कॉलम पोजीशन डेटा में क्या है मैं दोबरा इसमें लगा देता हूँ मैंच, मैंने city को select किया, city column heading को select किया data में गए और मैं heading बाले row को select किया मैं पूरा data select किया क्योंकि match में एक इक row या column देना होता है मैं यहां पर row दे दिया, पहले number लो तो इसने मैं city को search करके इसका column number बता दिया column index number 3 बता दिया, अब मुझे यहां we look up अगर लगाना है तो we look up लगाते समय मैं यहां पर सब कुछ सेम रखूँगा और table heading को मैं select करता हूँ data को, यहां पर manually हम two लिख देते हैं column number, इस two को हम अपने match formula से link कर देंगे, जो हमारा match का formula है या फिर match formula को आपस में copy कर दोगा, copy किया और इसमें हमने paste कर दिया और आपको आगे drag करना है तो आपको इसको lower sign लगा के absolute करना पड़ेगा क्योंकि A को B नहीं बनाना है और AL भी हमारा fix data है हमारा B 10 का 10 को 11 नहीं करना बट B को C करना ताकि city quantity देखता रहे इसको आमने यहाँ पर effort कर दिया और फिर इसको आगे के तरह हम drag कर देख कर देख कर देख कर दें अगला question आता है कि हमने बताया कि वी लुक अप लेफ्ट टू राइच हो तो अगर में डेटा मेरी कॉलम बीच में हुआ तो आपको इस चौर्थे नम्पर पर जो मैंने आपको यहां बता रहे हैं मैच और इंडेक्स और आफसे टो मैच वह अपलाई कर सकते हैं ओके और किसी को डाउट है इसमें प्रणाओ के लिए आप लोगे को अप्रणाओ को बिल्यूक पित मैच अरो है अलो है अब मुझे डाउट है कि ज़्रूरी है कि हम जो दो विलुक अप्ट रहे हैं वो सेम एक्सल वर्ण बुक में हो कि एसा हो सकते हैं वह दिक्कत निए बागा कर बता देता हो आपको जी, हमने इसको select किया, copy किया और control end कर दिया, और इसको paste करता हूँ, यहाँ पर one, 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 two, look up, select किया, अब यहाँ पर table error select करने के लिए, बैं फाइल, two से फाइल पर जाऊँगा, यहाँ देखिया, बक one पे गया, और data में गया, और data को हमने यहाँ से select कर लिया, comma, two, comma, zero, आपके यहां कि यहां कि एक ही अप्लिकेशन पुला है एक अप्लिकेशन दो फाइले नहीं होगा कि दीक है और यहां से ओपन करें तिक तब दिक्कत नहीं होगे अब अगर मैं इस चीज को आटोमेटिक करना चाहूं कि और मुझे उसमें टुडे की डेट से आज की उस बंदे की एज पता चले तो कैसा पॉसिबल है तो मैंने टुडे का डेट ही तो लगा इसमें मैं इसको सेव कर दूगा कल दुवारा खोलूगा तो वो कि डेट राएगा या टुडे फार्मूला सिस्टम डेट को देता है अगर डेटा में इसको फिल्टर करता हूं तो तो वहां पर अपने अटोमेटिक लिए चेंज नहीं वह जैसा दिखेगा यहां पर कोई नी परेगा ने आप असेंडिंग डिसेंडिंग करो उस्ते भी फर्क नी परेगा तो फर्क का परेगा जब आपका चीन्ज ओगा क्योंकि यह डूण रहा है ने सर ए यह सेक्वेंस परेगा तो दिक्ति फिर आपको यहां पर नंबर जो है वो नंबर चेंज करना पड़ेगा लेकिन अगर आपने तो नेम भी दे उदर हो जाए आपका कॉलम भी दे उदर हो जाए तो कोई फर्क भी पड़ता है बट का पर नहीं होना चाहिए मुझे एक सिमिलर प्रॉब्लम आई थी मेरे ध्यानवे ने आ रही एक्टॉप नहीं अभी मेरी एक्टॉली क्या था जब मैं सौर्टिंग करता था ना दूसरी शीट पर यह फैट होता था उसका अगर इसने माली जब मैंने शॉट कर दिया ने अभादि तो यहां आपर आगे ना यहां भी हैंगे आपका अगर मैं दो शीटों को करना चाहूं आपस में तो वो वो फिल जाती है वो एल जाती है तो अच्छा जब शीट गुरूप डोती है उससे पर फर्क निपरता है गुरूप में तो बहुत सारे फीचर अप्लाई ही नहीं होंगे आपके जो फीचर अप्लाई हो सकते हो यह हो गया गुरूप का यूज होता है जैसे कि आपको एक ही बार में कई सारे शीटों पर कुछ लिखना हो जैसे कि मान लिजिए कि मुझे कि से लोगा घॉटگले डिकर से लिएंगे हार दो कॉसीटों की तो पूश के लेक्टर मेरा में इस वाम का घूशित कर देते हैं अट लूप कि ग्रूप अलग चीज़ है ऐसे आप लोग में नंबर नोट कर लीजिए अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझे वाट्सप पे स्काइप पे या फोन पे कॉल कर सकते हैं मैं आपको टेलिफोनिक सपोर्ट दे दूगा सब्सक्राइब नंबर आएगा और जो रिकॉर्डिंग में लिए उस रिकॉर्डिंग के स्कीन पे भी नंबर हो गया अच्छा या फिर यूटूब पे या गुगल पे आप IPT इंडिया सब्सक्राइब करेंगे आपके डाउट कम में विफसाइट है वहां पे दे सकते हैं हमारी क्लास अंलाइन लाइफ चलती है एक स्पोर्ट लेवल की अभी जो मैं आपको सिखाया है जिकल और आज सिखाया हूं इसको हम लोग 25-27 गंटे में सिखाते हैं एक सिखाते हैं एक स्क्रम डिडेल में तो वी के डाउट है अब आपके डाउट सेश्मिन स्टार्ट हो गया है आप लोग अपने डाउट स्क्रम पूछ सकते हैं जो भी डाउट हो अब यह लाइस सेशन है डाउट का रोहिजी आपने कई डाउट पूछ लिया है तो बाकियों के थास्ता मोका दे दीजाए फिर म मैं आप पर वापस आता हूं ठीक है तो और लोग भी है क्योंकि बहुत लंबी लिस्ट है ना 53 पीपल्स है तो सबको मौका मिलना चाहिए न सर बिल्कुल बिल्कुल सर बिल्कुल तो और कोई है किसी तरह का डाउट कल और आज की क्लासिस से हैं मेरा एक डाउट है अगर आप वापिस बेन पास आए तो अब बाकी लोग अपना डाउट लिख रहा है तब तक आप लें क्या डाउट है सर एक डाउट प्रोटेट करने के बाद में वह असेंडिंग डिसेंडिंग नहीं होता है अगर पेटेबल में तरफ यह पिवर टेवलम में पहले हैं यह लोग होते। इसको आप सब्सक्रामार करदीए प्रफित करने और लगाते हैं तो उसके बाद उपर पोटेट करता हूं इसके बाद में तो हो जाता है लेकर इसेंडिंग ने होता, ओप देखे, मैं ने आपके सामने ले लिया है, आपके सामने, और rice famous, eight amino, and आपके सामने रायो कर्राहा हूं, और ओर maruto. प्रोटेक्ट कर दो इसको आप प्रोटेक्ट में मैंने शॉर्ट और यहां प्रोटेक्ट टेबल दोनों को आप दे दिया हूए ठीक है नहीं सर ऊपर जो प्रोटेक्ट भी करना है शीट को ना तकि फॉर्म्ला डिलिट ना हो अब मैं इसको राइट क्लिक करके शॉर्ट करता हूँ नहीं सर यहां ऊपर फिल्टर में जाईए आप अब फिल्टर में प्रोटेक्शन से लेटेड नहीं होता क्या है कि जब आप इसको फॉर्म्ला लाओट पाते हैं तो यह आपका गेट पिवट का डेटा आता है तो यहां पर दिक्क देई हो देगर पिवट आपके पोजीशन पाड़ी नहीं चलता है वी लुकर की तरह नेम और डेटा को सर्च करता है सर्च करता है रूल पिवट में कर सकते हैं बट पीवट की पार्ट पर नहीं कर सकते हैं कि मैं आपके सामने यहां पर सामने के बाद मैं इसको कर दूगा तब आजाता हूं कि उसमें दिक्कत यह आती है कि इफ I want to send my some sheet to somebody तो फिर formula delete सामने कर देता है और फिर problem आती है उसको protect नहीं हो पाता है तो फिल्टर नहीं कर बाते है तुसर यह rule next बता सर इसमें कुछ नहीं कर सकते है इसमें नहीं कर सकते है नेक्स्ट सर मनी जी तरिक्स्ट नहीं लुकप Bishop बताई कि बी अजणा चाहते है हलाकि यह जब आपने मैंच और इंडेक्स सिखा ए मैंच और इंडेक्स सीखा है का ऑक ने सर तो एच लूगप की जरूरत नहीं पड़ती है तो पिर भी कुछ आपका डेटा वी वर्टिकल है आप डेटा और जंटल हो गया यहां पर ट्रांस्पोर्श करके अब कर दे मतलब कि आपके थो नंबर से इस परैट प्लिक इस पेशन उप पेश्ट स्वेसिंग है आपके त्रांस्पोर्श कर देए तो अब यहाँ पे अगर मुझे पता करना है Christian111 5 का अगर मुझे यहाँ पे quantity पता करना है तो इसके लिए V.Lookup तो नहीं लगाया जा सकता है Index लगाया जा सकते हैं ठीक है S.Lord ईंडेक्स लगाया जा सकता है तो एकि H.Lookup भी लगाया जा सकता है h lookup लगाने का तरीका है equal h lookup lookup value अब यहाँ पर table जो हमें b lookup में हम ऐसे select करते हैं ऐसे select ना करके मुझे इस तरह से select करना पड़ेगा और फिर comma इसमें जो हम देंगे यहाँ पर 1, 2, 3, 4 4 number row है row यहाँ भी है comma 0 कर दिया यह आपका 70's quantity दिखा दिया और किसी में डाउट है थैंक्यू सब्सक्राइब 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 मैं एक चीज यह पूछ रहा था कि जैसे हम लोग MIS बनाते हैं अपनी अपनी एक्षल पे तो हमना अलाला तरह के ग्राफ प्लॉट्स करते हैं अब हर महिने के लिए हर एक एक्षल पे डेटा एक्षल पे रहता है सारा मगर जो ग्राफ प्लॉट्ट करते हैं उसको कॉपी करते हैं पावर पॉइंट पे तो जब जैसे जनवरी मंद की हमने MIS बनाई तो जनवरी मंद की सारे ग्राफ एक पूरी पावर पॉइंट शीट पर हो गए सारे जेसे प्लुन कativas करता तो जब पेश्ट करते हैं मुझे इसछी डेटा को में कॉपी करना क्या पावर पॉइंट पीज है पावर पाईंट जैसे मैं ओपन्र किया आइँ के पेश्टिंट स्पेशल उसमें होता है तो पेश लेज़े पिक्चर लिंक होता होते है चीक है यहां पेश्ट स्पेशल में यहां आपका पेश्ट लेज़े लिंक होता है यहां पेश पिल्लम है कि आप किसको करती है। इसकी फाईब मंद के लिए प्रियों करते है। यांख शोक्त Okay है फाइख आपकर देटाह्यां कि मैंने उधैपूर डिल्ली जैंपूर इंतना मैंने ग्राफ प्लॉट किया गराफ प्लॉट करें के लाया प्रेजेंटेशन के लिए मने इसको से पाउर्पॉइंट ने प्रेस्ट किया यह मैं जनवरी मंद का शो कर दिया दिखाने के लिए अब हुआ जया इसका और आपके जो फाइल होती है एक्सल फाइल चहां सब लेकर आते हैं नियुक्त नहीं लिंक करते हैं और जायगा चाया वह डेटा हो या ग्राफ इस पर ग्राफ भी बना दिया इस ग्राफ को प्लॉट कर रहा हूं अपने पावड में हमें इसको कॉपी किया अब जिस्ते मैं इसको पेस्ट कर दिया आपने पेस्ट कर दिया नो यह हमारे एक्सल सिल्ट से लिंक हो जाता है छुक है एक सल्सीमा लिंक हो जाता है तो इसको आप क्या करे कि कॉपी ना करे इस पेस्ट ना करे पेस्ट स्पेशल में जा रिए पीश पेश्ट an eastern link कर दें फिर आपका दिक्कत नहीं होगा सर्व छिउर लेंग एक bept औरleanlar необходимо दिया और दीकत हो होगा सक्या में फिर दृटि क कि और किसी को डाउट है कि एक और क्वेश्चन है किसी अगर में को कंडीशन मीट हो जाती है कि होने के बाद में पर्टिकॉर सेल बिलिंग कर सकते हैं क्या है अरे सेल बिलिंग की बात करें हैं सेल बिलिंग किया जी सर्प लेकि उसके लिए पीवी यूज करना पड़े और यूट्यूब चैनल पर सेल बिलिंग करने वाली कोड को आउर्ट ये अपने चैनल के स्विवड है अक है कौन सी एक्सल है तर उसके लिए वी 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 मैक्रोस प्रोग्राम जाना पड़ेगा तैकि इस से लेटर मैंने सेल्ट बिलिंग करने से लेटर फॉर्मॉले को मैंने इसकी वीडियो को मैंने यूटुब पे डाला हुआ है आप इने चैनल करेंगे अच्छा आप अगली कुश्चन मनी से लावा किसी और को क्वेश्चन है बहुत साय लोग है चुपता है कि आप मेरी क्लास समझ भी नहीं है कि आप लोगो को यह कुछ ज्यादा ही समझ में आ गई हुआ हमाज आ गई है अच्छा चलिए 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 मैं मैं पूछता हूं सबसे अमर्देव जी कोई प्रॉल मैं सुन पा रहा हूं हां जी सरांजी अभी तो आपने अपने अपना नंबर और जो बैट करेंगा तो बैटर समझ भी आएगा तो आज की जो वीडियो है यूटूब पे चली गई है बिलकुल सर वहां से आप ले सकते इसके बाद कभी भी मुझे आप कॉल कर सकते हैं टेल यूटू वीवर उनको भी देता हूं हर किसी को आपको हमेशा में साथ टच मेरा सकते हैं हम आपको फोन पे हैसा सब्सक्राइब करेंगे अगर आपकी अगर अलग पॉलम हुई तो मैं उस पे वीडियो भी बना के आपको बेज दूँगा राइट सब्सक्राइब है ठीक है और कुछ सिखना चाहते हैं और तो पदाईए आप लोग के पास कोई कोश्चन नहीं है चलिए एक टॉपिक बहुत अच्छी मजधार टॉपिक है चार से लेटेर हम आपको कवर कर देते हैं इसमें पूप के सर्प पूपिक है अभी में पास नंबर में लिखा हुआ है अगर मुझे उपको वर्ट में कंवर्ट कर रहा है या डॉलर में है या पॉंड में है या किसी चीज में हो मैं कंवर्ट कैसे करूँगा मतल्ब्द इसको आप एकसलना नहीं है इसकी के लिए अर्फ इसके लिए अपर अप्रोच नहीं है बट इसके लिए अब यहां को नहीं है अब यहां कोवता है क्रंसी ट्यक्स को भोलते हैं एक्सल हेल्ट में सर्च करेंगे करेंगे करेंशी टू टेक्स तो नहीं यहां पर इसका कोड आपको मिल जाए बस कोड को मुडूल में कॉपी पेस कर दीजिए इसमों कर दो तो य्दार एको नफे एक्ड़ब इस code को आपको कुछ नहीं करना है, copy करना है, नहीं पर दिखा जाता हूं आप लोगों, अलाकि बीविंग के बाले को बहुत ज़दा ज़रुत परती है, इसकी है, क्या सब, इसको code को लीजिए और यहाँ developer में जाए, visual history में जाए, एक नया module इंसर्ट कीजिए, आपके पास हो प्लस एफ 11, प्रेस कीजिएगा, तो आपको VVE, Visual Basic Editor खुल जाएगा, इसको इसको इस्टॉल करने की जोटी नहीं होती है, आप एक साथ इन्टॉल होता है, यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिए, पेस्ट करने के बाद आप देखेंगे, कुछ नमबर जो है, कुछ लाइन आ इसके बाद आप एंटर प्रेस कर दीजिएगा, बस, के रेट हट जाना चाहिए, रेट रहना नहीं चाहिए, ज्यादा ने एक दू जगाँ पे रेट होता है, जैसे यह हुआ, तो यह देखेंगे, ज्यूंके बीज में गैप है, गैप में हदा देखेंगे, इसको इसको इ अब मैं इस फेल नंबर का फॉम्मूला अपने एक दूस्पर बनाओंगा, जैसे मैं यहाँ पे उस टाइप कर देखा हूँ, आगया, वन तौजन फाइवंटेट बोल्त है, वन डॉलर नो सेंट, तब डॉलर को रुपीज में करना है आपको, सेंट को पैसे में करना है का कुम आउडेञा को किज्येका सर, बिताओ, जैसे यहां दिखनाा हा मैं आपको, नो डॉलर, यहांदस, वन डॉलर को कर दीजे रुपीज, क्रुपीज, नाउड्च को कर दीजे, पैसा, वक्षों, ईकवर्सक्रों को किज्येका सर, तो आप एक वाडियू में चेंज करेंगे तो वो मेरी एक्सल में ऑटोमेंटिक ही चेंज हो जाएगा यह नया फामूला बन गया सर एक्सल में इस पेल नमबर तो बताई गया और किसियों की डाउट है नहीं सर चुनिए एक टॉपिक में प्रहाद देता हूँ आज की लास्ट टॉपिक लास्ट टॉपिक में क्या है कि मेरे पास एक डेटा है है यह बहुत मज़दार पपर ध्यान लखेगा मैंने इमाली जीह यहां पे नहीं नहीं कर दिया और जैंग कर दिया लिज म्यूट कर लिजिए और यहां पर हमने नहीं दे लिए और इसमें हमने इस नम्बर्स दे दिए अब मुझे इसको चार्ट में चार्ट में चार्ट करते हैं उनको पता होगा कि लेकि इसमें दिक्कत है छोटी सी दिक्कत क्या है जब जिसको चार्ट में चार्ट में चार्ट करते हैं तो इसमें प्रॉल्लम क्या हुआ च्छोलो मानलेजर भी तो आठ नमबर्स हैं यहां कैगा 10-20-50 होता है तो कापी दिक्कत हो जाती है की, पुजा जनवरी में कौन सा है, फरवरी में ऐसीं कौन सा है। तो यहां पर मुझे बिधिन नेम को Speech בר नहीं करना है, मुझे एक lado मैं के अंदर मंत को चॉम्पेर नहीं ही। हमेज से कोई मतलब नहीं कि, पूजा और नीरस के सेरां में क्या comparing है… मुझे रिखना है कि कुजा का मंक ने कंपेरिंग किया है तो मुझे यहाँ ऐसा नीड है कि हर नाम के लिए मुझे अलग-अलग एक चार्ट बनाया जाए 25 चार्ट हो तो बना लेंगे 100-200 चार्ट बनाना और उसको हैंडल करना मुस्किल है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे सिंपल सा हेडिंग को कॉपी करते हैं इसके डेटा के नीचे जावें कहीं साइड में उसको रखेंगे उपर हैं मैनुवली वन लिख दीजिए और फिर आप ऑप सिट का फॉमला जो थोड़ी दर पहले बताया था इसको यूज कीजिए मैं रफ्रेंस के इसको सेलेक करता हूं और रो को इसको सेलेक कर लिया कॉलन यहां जीव कर दिया है अब मुझे इसको आगे के तरफ ड्राइग करना है तो मैं फिल्म फ्रीज कर दूँगा है और फिर इसको आगे के तरफ ड्रैक करना है अब मुझे इसके उपर इंसर्ट करना है चार्ट को अब इससे क्या हुआ कि मैं अगर यहां पर टू दूँगा तो दूसा आएगा पर मुझे नमबर यहां चेंज करने पर है मैं चाहिए कि यहीं पर कोई ड्रॉप डॉप डॉण होना चाहिए तो इसके लिए डेवलपर पर मैं जाओंगा अब डेवलपर टैब आपके पास नहीं होगा तो फाइल के ऑप्सन पर जाएंगे कस्तमाइज रिबन पर यहां आपको डेवलपर का टैब दिख जाएगा और फिर यहां आप आएंगे इंसर्ट करेंगे अपने कॉमो बॉक्स या लिस्ट बॉक्स को और जहां चाहिए वहां आप डॉग कर देगे इस सी की हम आईगा कैसे रिफ्या करदे मिया शोमे में इसमें दो टाइप एडभ एक्टिव एक्स कंड्रोल एल फॉर्म कंड्रोह तो आप फॉर्म कंट्रोल लीजिएगा, अगर अगर लेते हैं तो आप फॉर्म कंट्रोल को लेंगे, फिर इस पर राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट कंट्रोल में जाएं, और यहां इंपुट रेंज में अपना नेम का इंपुट डाल दीजिए, से लिंक जहां आप नमबर चेंज करने से आपका चार्ट चेंज होता है, उस एरिये को सेलेक्ट कर लेंगे, फ्रस आप 3D मुलर में दिखेगा, अब इस पर होगा क्या, जैसे मैं यहां पर पूजा सेलेक्ट करूँगा, तो पूजा का जो सिक्वेंस नमबर है 1, वो 1 यहां डाल देगा, इसमें जो सिक्वेंस है, नीड है दूसरे नमबर पर है, तो यहां दो टाइप कर देगा, जैसे यहां दो टाइप होगा, अफसेट अपना रिजल्ट चेंज कर देगा, जैसे अपना रिजल्ट चेंज करेंगा, चार्ट अपना विज्वालिशन चेंज कर दे इस तरह से, इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, बट इसमें क्या है कि और भी फीचर्स हैं, तो इसको खुद भी आप राई कर सकते हैं, लेकिन जब तक आप ऑफिसर फॉर्मले को सही से नहीं समझेंगे, तब तक एक समझ में आपको आना मस्किल है, लेकिन इस तरह के फीचर्स आपने डैस्टोर्स पर कर सकते हैं, अब मैं थोड़ा सा, हम जो डैस्टोर्स जिस तरह का यूज करते हैं, वो हम आपको दिखाते है हैं कि हम जो जिस तरह कर फाइले और यूज करते हैं, आफिस के अंदर में, तो ओ सेंपल को आपको दिखाते हैं अब हुआ, चलिए, सबसे पहले इसको देखिए, यहां पे हैं, कि मैं पॉड़क्ट है हमारा, हम अब जो डिपोर्ट देख रहा है, हम पॉड़क्ट बाइज देख रहे हैं, हम पॉड़क्ट बाइज अपनी डिपोर्ट को देख रहे हैं, डेटा इसका हाइड है, मैं यहां से इसको अन हाइड कर सकता हूँ, देखा हूँ जैसे मैं यहां पर प्रोडट के जगा पर पर मैं ले लिया डीजोंट मुझे रीजर boss detail चाहिए तो पूरा Charred मेरा रीजिन की हिसाब से calculate हो गया प्रोड़क्ट को की हो गया okay please मैं करों में रीजों होगा तो डीटेल से यारली आ गया 2300 से लेकर 2000 क्या आगे की हिसाब से Quarterly आ गया यहां पी year की हिसाब से चल रहा है कि अगर मैं मां लिजी हमारी रीपरेंटरी की हिसाब से करूंगा तो मेरा सेल कुडारी sales स्रॉपंडरी की हिसाब से poorer और यहां dependent है अगर मारी चे मुझे एक्चुल रिवेंडू चाहिए तो मेरा पूरा से एक्चुल रिवेंडिक पूरा चार्ट ग्राफ जो है लिंक होगा क्योंकि यह फॉर्मली के साथ लिंक है यह तो सिंपल सा अब दूसरा मैं आपको दिखाता हूं यह डेटा है इस डेटा पर हमने एक डैस्टबूट बनाया हुआ है अब यहां पर मैं अबना प्रोड़ाइट को चेंज करूंगा तो में डेटा पूरी डेटा उसकी हिसाफ से चेंज हुआ है यहां देखी इस लाइशर लगा हुआ है अगर मैंने कस्समार टेंट दिया तो यहां रीजन से हैं मैं यहां से रीजन 2 के जगह पर रीजन 1 को सिलेक करूं तो मैं डेटा उसी हिसाफ से प्रफॉर्म करेंगा तो आप लोग यह दिखाने का पॉपस अब बोलेंगे मुझे क्यों दिखा रहे हैं हमें तो बनाने नहीं आएगा तो करने मतलब है कि आप भी अपने ऑफिश्यल लाइश में इसी तरह का करने की कोशिस करेंगे इसलिए चीजे मैं आपको दिखा रहा हूं अभी यहां पर देखिए पूरा का पूरा डेटा रिपोर्ट बना हुआ है यहां आपका टीम का परफॉर्मेंस है सेल्स के बगड़ा है यहां फाइनिस्यल है बहुत सारे यहां पर भी डेटा है उन आप उसी के अपना रिजल्ट चींज करते हैं अगरे देखिए इसमें देखिए अभी जो है हमारा यहां पर कर्सर है कर्सर जैसे जाओंगा देखिए आपको मुव्मेंट चेंज होना है यह वीवियर प्रगार्मिंग से बनाया गया है इस पर क्लिक करूंगा तो अब देखिए इसके अकॉर्णिंग आ जाएगा फोलिड़ा सेलेक्ट किया हुआ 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 है हुआ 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 है कि अधुरा मने सेक्स में बनाया नहीं है हुआ हँआ है हेन्य कि इसमें दखेंगे तो ब्लंक कुateurs नहीं देखे गया ऐगा जैसे में यह आ पर सेलेक्ट करूगा हुआ है मैं पूरा हिटा हिटेल आ या है वाइक की इसमें वीवी इस्तेमाल किया है हुआ इस में वीवीद नहीं है नी है जो भी दिखा रहा हुँ है आपको कि वे उसने नहीं है तो यहां पर इंडिस्ट्री है यहां पर श्रूम श्रेल 거지 तो में रिपोर्ट शर्वीशिस का अपने आपको चींज कर रहे हैं तो इसके लिए अलग-अलग मुझे रिपोर्ट्स बनाने की जरूद नहीं है मैंने एक ही रिपोर्ट्स में हमने आपके दे दिया कि आप अपना जो जो रिपोर्ट जिस तरह का रिपोर्ट दिना चाहते हैं और डॉडाउं किजिए और अ क्लासेज आपकी ओफिश्यल लाइफ में सपोर्ट करेगी फिर भी प्रॉल्म हो तो मुझे से टेलिपोर्ट सपोर्ट आप ले सकते हैं फोन पर जितना हो सके मैं आपको मदद कर दूँगा टॉपिक अच्छी हुई तो भी इस पर वीडियो भी बना दूँगा लाव में कोई ऐसा है तो कि पूरी की डिटेल एक्सपोर्ट लेवल की क्लासेज देना चाहते हैं तो ले सकते हैं डिटेल सब्सक्राइब आपको मिल जाएगा आज की क्लासेज की वीडियो जैसे तो य रिकॉर्डिंग कंवर्ड करके आपको पेज दूँगा